प्यार व्यार ना सब धोखा है, पढ़ ले बेटा पढ़ ले, मौका है। जी हाँ, इस वैलेंटाइंस वीक हम लाए हैं आपके लिए सिलेक्शन से प्यार सेल, जहां आपको मिलेगा अप टू 90% ऑफ एंड 33% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी। तो अगर आप SSC, bank, LIC, KVS, UGC NET, double I ATC, GATE, AJEE, state PSC, UPSC and defence जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो अपने एग्जाम को बनाइए अपना वैलेंटाइन और अभी शुरू करिए प्रिपरेशन सिर्फ और सिर्फ Testbook सुपर कोचिंग के साथ।
हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव Testbook सुपर कोचिंग पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम फिर से करने जा रहे हैं Daily Current Affairs पे वार, जहां पे हम लोग करेंगे वो सारे मुख्य समाचार और वो इंपॉर्टेंट सवाल जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक नए दिन की शुरुआत एक नए जोश के साथ फिर से करते हैं और स्टार्ट करने से पहले सभी को गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो चलिए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं और सभी लोगों को भर भर के गुड मॉर्निंग, और फटाफट से एक बार शेयर कर दीजिए जिससे सभी लोग यहाँ पर जुड़ सके और हम इसको स्टार्ट कर सके। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग यहाँ पर एक मोटिवेशनल कोट के साथ। जो जितना झुलसता है वो उतना ही निखर के आता है, जो जितना झुलसता है वो उतना ही निखर के आता है, जो सहले तकलीफ मेहनत की वो हर रोज़ चमकता है, वो हर रोज़ चमकता है। तो सीधी सी बात है दोस्तों, जिसने कभी डर, जो कोई डरा नहीं, हमेशा फाइट करता गया अपनी मंजिल को पाने के लिए, तो उसको दोस्तों कोई भी हरा नहीं सकता और उसी को कहा जाता है वॉरियर। और you guys are warrior. तो दोस्तों वॉरियर अगर बनना है तो हमें थोड़ा सा झुलसना भी पड़ेगा, थोड़ा फाइट करना पड़ेगा, थोड़ा अपने दोस्तों चीज़ों के अनुकूल जो है वो ना भी होते हुए परिस्थिति को भी हमें क्या करना पड़ेगा, टैकल करना पड़ेगा। ठीक है, इसके साथ आगे बढ़ेंगे और आज है दोस्तों हमारे लिए बहुत ही बड़ा दिन, क्योंकि आपको पता है आज के दिन को हम ऐसा ब्लैक डे सेलिब्रेट करते हैं। सेलिब्रेट करना क्या कहते हैं हम लोग, इसको कहते हैं कि एक तरीके से हम अपने जो हीरोज़ हैं उनको याद करते हैं। तो tribute to our heroes, black day in Indian history, Pulwama attack 14 February 2019 को। दोस्तों आपको पता है कि बहुत ही मतलब कहूँगा कि बहुत उच्च मतलब चीज़ें तो नहीं थी, ठीक है, वो हमारे लिए बहुत बुरी चीज़ें थी, क्योंकि पुलवामा में जिस तरीके से अटैक हुआ और बहुत सारे हमारे जो जवान हैं वो शहीद हो गए, तो इनको आज के दिन याद किया जाता है। ठीक है, तो आज के दिन हम पुलवामा अटैक को डेडिकेट करते हैं, ट्रिब्यूट टू our heroes करते हैं। ठीक है, तो ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ बढ़ देंगे। हमारे लिए ये बिल्कुल दोस्तों इतिहास का एक काला दिन ही है। ठीक है, इसको जब भी याद करेंगे तो शायद आंखें सबकी नम हो जाएंगी, है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे होमवर्क। यहाँ पे दोस्तों आपके लिए होमवर्क है, Which country declares state of disaster over the energy crisis? पहला होमवर्क था किस देश ने ऊर्जा संकट पर आपदा की स्थिति घोषित की है। दूसरा होमवर्क था how many teams are in cricket women's premier league, cricket महिला प्रीमियर लीग में कितनी टीमें हैं। ये दो क्वेश्चन थे आपके पास। तो पहला आंसर होगा साउथ अफ्रीका और दूसरा होगा पांच टीमें। कितने दोस्तों? पांच टीमें, ये याद रखेगा साउथ अफ्रीका और पांच टीमें यहाँ पे याद रखेंगे, ये इसका आंसर है। बढ़ेंगे आगे की तरफ और जहां पर हम लोग करेंगे रिवीजन, लेकिन उससे पहले सभी लोग क्या करेंगे, यस टाइप करेंगे, जिससे मुझे ये पता चल जाए मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है आप लोगों के लिए और आप लोग तैयार हैं इस क्विज के लिए। मतलब जो प्रीवियस डे के क्वेश्चन थे उनको हम लोग सारा रिवाइज करेंगे। तो यहाँ पर यस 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 आ चुका है। तो पहला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों। यहाँ पर अगर हम बात करें International Darwin Day is celebrated on which day, अंतर्राष्ट्रीय डार्विन दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? ग्यारह फरवरी, बारह फरवरी, ग्यारह जनवरी और बारह जनवरी। फटाफट से बताइए। यहाँ पर कह रहे हैं गोट, वेरी गुड, नीला, तुहीन, बहुत ही बढ़िया दोस्तों। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा बारह फरवरी, ग्यारह फरवरी नहीं होगा दोस्तों, बारह February is the correct answer, twelve February. बहुत बढ़िया भूमि, नेवर, हर्ष, पायल, बहुत बढ़िया। अगला question, recently anti copying law comes into force in which state? हाल ही में किस राज्य में नकल विरोधी कानून लागू हुआ है? उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और तमिलनाडु। कहां पर हुआ है? उत्तराखंड, उत्तराखंड। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तराखंड करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल है ADB, ADB has approved dollar one thirty million loan to the promote horticulture in which state? Asian Development Bank ने किस राज्य में बागवानी को बढ़ावा देने के लिए एक सौ तीस मिलियन डॉलर के ऋण की मंजूरी दी है? महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश और असम। फटाफट बताइए। वेरी गुड विमल, लोबजैंग, राहुल, मनु, तुहीन, सिद्धार्थ, बहुत बढ़िया। यहाँ पे हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। किसको दिए दोस्तों? हिमाचल प्रदेश को यहाँ पर बात की गई। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, World Government Summit two thousand twenty three will be held in which city? World Government Summit जो है दो हज़ार तेईस किस शहर में आयोजित किया जाएगा? रियाद में, दुबई में, काहिरा में या फिर जेदा में? कहाँ पे किया जाएगा? दुबई, वेरी गुड। यहाँ पे स्वाति, कंचन, मनु, अनिल, वाडला, भवानी, बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? Dubai is the correct answer. ठीक है, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए, Natalia Gavrilița resigned from prime minister position, she is from which country? Natalia Gavrilița जो प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा दिया है वह किस देश से है? मोरक्को, फिनलैंड, नॉर्वे और मोल्दोवा। जल्दी से बताइए। यहाँ पे मोल्दोवा, मोल्दोवा तो बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मोल्दोवा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, India has announced three working group under Trade and Technology Council with which organization? Bharat ने किस संगठन के साथ व्यापार और प्रौद्योगिकी परिषद के तहत तीन कार्य समूहों की घोषणा की है? आसियान, ईयू, आईएमएफ और एफएटीएफ।
वेरी गुड रजनी, बलजीत, सिद्धार्थ, गीता, भूमि, बहुत बढ़िया, धीरज। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ईयू। ईयू को फुल फॉर्म क्या है? यूरोपियन यूनियन है। क्या है? यूरोपियन यूनियन है, ये आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, World Unani Day in marking the birth anniversary of which personality? विश्व यूनानी दिवस किसकी जयंती के रूप में मनाया जाता है? मौलाना अबुल कलाम, मुख्तार अहमद अंसारी, हकीम अजमल खान और मोहम्मद अली जौहर। यहाँ पे हकीम हकीम कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों? हकीम हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे हम लोग 215 लोग लाइव है, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर भी करते हुए चलेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, which city is hosting India's first ever Formula E race? कौन सा शहर भारत की पहली फॉर्मूला ई रेस की मेजबानी कर रहा है? क्या वो नोएडा है, इंदौर है, लखनऊ है या फिर हैदराबाद है? कौन है? हैदराबाद, हैदराबाद। तो दोस्तों जितने लोग हैदराबाद कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, Hyderabad is the correct answer. अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, third Asian digital minister meeting took place at which city? तीसरी एशियन डिजिटल मंत्रियों की बैठक जो है किस शहर में हुई है? क्या वो न्यू दिल्ली, मुंबई, बैंगलोर और बीजिंग? कहां पर हुई है? न्यू दिल्ली, न्यू दिल्ली। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा न्यू दिल्ली में हुई है। कहाँ पे हुई है? न्यू दिल्ली में हुई है। अगला question, what is the Supreme Court strength now that Rajesh Bindal and Arvind Kumar have been appointed as new जजेस? राजेश बिंदल और अरविंद कुमार की नए न्यायाधीश के रूप में नियुक्ति के बाद अब सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की कितनी संख्या हो गई है? क्या वो 30 है, 32 है, 34 है या फिर 35 है? फटाफट से बताइए। चौंतीस, चौंतीस, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा 34 दोस्तों, जो कि मैक्सिमम सीट है सुप्रीम कोर्ट की, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन, 11 February is the birth date of which of the famous scientist? 11 February किस प्रसिद्ध वैज्ञानिक की जन्मतिथि है? क्या वो आइजैक न्यूटन है, John Dalton, Thomas Alva Edison या फिर डी ब्रोगली? यहाँ पे कह रहे हैं सर थॉमस एल्वा होना चाहिए। वेरी गुड भानु, तुहीन, फिर उसके बाद है प्रदीप, बहुत बढ़िया, राहुल, रिशिता, नेवर, मीना, मोनू, बहुत बढ़िया। Thomas Alva Edison is the correct answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, what is the theme of International Day of Women and Girls in Science 2023? विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों के अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2023 की थीम क्या है? Equality in science for society, idea innovate in demonstrate elevate advance and sustain, science and gender equality, realising women's right. यहाँ पर आइडिया, आइडिया कह रहे हैं, यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, idea is the correct answer, जो कि थीम है 2023 की, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, which bowler has been fastest India to pick up 450 test wicket? सबसे तेज 450 टेस्ट विकेट लेने वाला भारतीय गेंदबाज कौन है? आर अश्विन, यजुवेंद्र चहल, अनिल कुंबले और हरभजन सिंह। कौन है?
यहाँ पे आर अश्विन, आर अश्विन कह रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएंगे? आर अश्विन हो जाएंगे, रविचंद्रन अश्विन करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, PM Narendra Modi flagged off two Vande Bharat express train from Mumbai, now what is the total number of Vande Bharat train running in country? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुंबई से दो वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेनों को हरी झंडी दिखाई है। अब देश में चलने वाली वंदे भारत ट्रेनों की संख्या कितनी है? तीन, पाँच, सात और दस। दस दस कह रहे हैं धर्मेंद्र, वेरी गुड, तबीरा, सुष्मिता, सिमरन, अनिल, बहुत बढ़िया। यहाँ पे हो जाएगा दस, ठीक है। और दोस्तों अगर आपसे पूछेंगे मुंबई से अब कितनी चल रही है वंदे भारत, तो मुंबई से तीन वंदे भारत, दो अभी दोस्तों पहले एक चल रही थी, दो अभी स्टार्ट की गई है, ठीक है। टोटल भारत में कितनी चल रही है? दस चल रही है, ठीक है। अगला question, which state government launch the portal for the creation of one family one identity? किस राज्य सरकार ने वन फैमिली वन आईडी के निर्माण के लिए पोर्टल लॉन्च किया है? मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश। वेरी गुड, यहाँ पे भोदू, नीला, विमल, प्रीति, धर्मेंद्र यादव, बहुत बढ़िया। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा उत्तर प्रदेश सरकार ने, ठीक है। उत्तर प्रदेश सरकार ने पोर्टल स्टार्ट किया है one family one identity. Who is the first Indian captain to score a ton across all format? सभी प्रारूपों में शतक बनाने वाले पहले भारतीय कप्तान कौन है? विराट कोहली, रोहित शर्मा, महेंद्र सिंह धोनी और शिखर धवन। जल्दी से बताइए। रोहित शर्मा, रोहित शर्मा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएंगे, Rohit Sharma is the correct answer. अगला क्वेश्चन है, recently new species of voiceless frog named Ukaguru spiny throated reed was discovered in which country it was discovered? हाल ही में उकागरू स्पाइनी थ्रोटेड रीड मेढक नामक जो है मूक मेढक की नई प्रजाति की खोज की गई है। इसकी खोज किस देश में हुई थी? साउथ अफ्रीका, इंडिया, तंजानिया और ऑस्ट्रेलिया। तंजानिया, तंजानिया यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Tanzania is the correct answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, recently ISRO launches a small satellite launch vehicle from Sriharikota, what is its name? हाल ही में इसरो ने श्रीहरिकोटा से एक छोटा उपग्रह प्रक्षेपण यान प्रक्षेपित किया है, इसका नाम क्या है? S S L V D two, S S L V D three, P S L V C two और P S L V D two. जल्दी से बताइए। यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए ए ऑप्शन, ए ऑप्शन, तो ए ऑप्शन करेक्ट होगा, S S L V D two हो जाएगा, ठीक है। Small satellite launch vehicle D two है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, which of the following body announce guidelines on climate risk and sustainable finance? यहाँ पे निम्नलिखित में से किस निकाय ने जलवायु जोखिम और स्थायी वित्त दिशा निर्देशी की घोषणा की है? Ministry of finance, ministry of environment, forest and climate change, ministry of agriculture या फिर आरबीआई।
आरबीआई, आरबीआई, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा RBI is the correct answer, Reserve Bank of India, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, according to the International Energy Agency IEA prediction which continent will for, will for the first time use half of the world's electricity by 2025। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी की भविष्यवाणी के अनुसार कौन सा महाद्वीप पहली बार 2025 तक दुनिया की आधी बिजली का उपभोग कर रहा होगा? यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया और साउथ अमेरिका। क्या होगा? एशिया, एशिया, तो, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा Asia is the correct answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों ये रहे हमारे कल के क्वेश्चन जिनके हमने रिवीजन किए हैं, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पर करेंगे आज top five news of the day, और जिसको हम लोग कहते हैं पांच मुख्य समाचार दिन के, जो हमारे एग्जाम के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, साथ में हमें जानना भी जरूरी है कि हमारे इर्द गिर्द क्या हो रहा है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले फटाफट से लाइक और शेयर भी करते हुए चलेंगे, ठीक है। पहला जो हमारे लिए न्यूज निकल कर आ रही है वो क्या है? NASA's Curiosity rover find new evidence of ancient lake on Mars, ठीक है। ये पहला आपके लिए निकल कर आ रहा है। सेकंड अगर मैं बात करता हूं, President Draupadi Murmu appoints new governor in 12 state and 1 union territory. 12 state and 1 union territory, मतलब तो टोटल 13 राज्यपाल को यहां पर नियुक्त किया गया है द्रौपदी मुर्मू के द्वारा, ठीक है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पे पीएम नरेंद्र मोदी जी ने inaugurates first phase of Delhi Mumbai expressway, किसने इनॉग्रेट किया है यहाँ पे? यहाँ पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला जो हमारे लिए पॉइंट निकल कर आ रहा है, PM inaugurates fourteenth edition of Aero India 2023 in Bengaluru, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इनॉग्रेट किया है 14वां संस्करण एरो इंडिया 2023 का बेंगलुरु में, ठीक है। अगला जो हमारे लिए लास्ट निकल कर आ रहा है, Israel launches sniffing robot to detect disease and aid in security. Israel ने लॉन्च किया है एक ऐसा रोबोट जो दोस्तों क्या कर सकता है, स्मेल कर सकता है, सूंघ सकता है, जिससे डिटेक्ट कर सकता है कि किसी को बीमारी है या फिर नहीं है, ठीक है। तो ये पांच मुख्य समाचार रहे आज के। अब हम दोस्तों इस पर नजर मारेंगे किस पे, हेडलाइन पे, क्योंकि आपके एग्जाम में एसएससी रेलवे में हेडलाइन से आप कभी न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो हेडलाइन जो ऊपर होती है उनसे खासकर पूछा जाता है, तो उन हेडलाइन पर एक नजर मारते हैं और देखते हैं आज हमारे लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो पहली हेडलाइन जो निकल कर आ रही है आप लोगों के लिए, पुणे, पुणे 13 और 14 फरवरी 2023 को शहरी नदी संरक्षण पर अंतर्राष्ट्रीय बैठक की मेजबानी करेगा। कौन? पुणे में, ठीक है, ये याद रखिएगा, आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। अगला अगर हमारे लिए हेडलाइन जो निकल कर आ रही है, 11वीं भारत मंगोलिया संयुक्त कार्य समूह की बैठक नई दिल्ली में आयोजित की गई है। किसके साथ? भारत मंगोलिया संयुक्त कार्य समूह के लिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 13 राज्यों में नए राज्यपाल की नियुक्ति की है। 13 राज्यों में, याद रखिएगा, टोटल 12 राज्य, एक दोस्तों यहाँ पे केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है। अगला जो हमारे लिए हेडलाइन है, 11 से 12 फरवरी 2023 को आगरा में दो दिवसीय जी ट्वेंटी यहाँ पे सशक्तिकरण बैठक आयोजित की जाएगी। कहाँ पर? आगरा में की जाएगी, ठीक है, याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर स्पेस एक्स, स्पेस एक्स ने 31 इंजनों का बूस्टर सात स्थैतिक अग्नि प्रशिक्षण किया है। किसने किया है? स्पेस एक्स ने किया है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं, पीएम नरेंद्र मोदी ने दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे के पहले चरण का उद्घाटन किया है। किसने? पीएम नरेंद्र मोदी ने दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे का, यहाँ पे याद रखेंगे। अगला जो निकल कर आ रहा है, H A L Hindustan aeronautical limited ने मॉरिशस के उन्नत हल्का हेलीकॉप्टर मार्क थ्री दिया है। कौन सा हेलीकॉप्टर दिया है? मार्क थ्री, याद रखेंगे, हेलीकॉप्टर मार्क थ्री दिया है। किसको दिया है? मॉरिशस को। किसने दिया है? हॉल ने दिया है, ठीक है। अगले उस पर पढ़ते हैं हेडलाइन पर, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दूसरी भारतीय राइस कांग्रेस का उद्घाटन किया है। किसका? राइस कांग्रेस का उद्घाटन किया है। अगर हम इसके बाद बात करते हैं तो DGGI और NFSU ने डिजिटल फोरेंसिक लाइब्रेरी की स्थापना के लिए एक समझौते पर ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, ठीक है। अगला हमारे लिए हेडलाइन है, पीएम मोदी ने दयानंद सरस्वती की दो सौ, दो सौवीं, दो सौवीं जयंती समारोह का उद्घाटन किया है। किसने? पीएम नरेंद्र मोदी ने। उसके बाद बात करते हैं निकोस, निकोस क्रिस्टो, क्रिस्टोडोलाइट्स को 12 फरवरी 2023 को साइप्रस के अगले राष्ट्रपति रूप में चुना गया है। किसको चुना गया है? यहाँ पे निकोस को चुना गया है। किसके? साइप्रस के अगले राष्ट्रपति के रूप में, ठीक है, याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, लेकिन आगे बढ़ने से पहले 330 लोग लाइव है, फटाफट से लाइक करते हुए दोस्तों चलते हैं और शेयर करते हुए चलते हैं, 400 के ऊपर लेके चलते हैं फटाफट से, ठीक है। अगला हेडलाइन जो है दोस्तों हमारे लिए, टीम डी एस पेंसेके। कौन दोस्तों? टीम डी एस पेंसेके ने जीन एरिक वर्गेन में ने 11 फरवरी 2023 को हैदराबाद में आयोजित पहली फार्मूला ई रेस जीती है। पहली फार्मूला ई रेस जो कि हैदराबाद में हो रही है, उसको किसने जीता है? टीम डी एस पेंस्के ने, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा यहाँ पे अगला हेडलाइन है, इटालियन शोधकर्ताओं ने अल्मा का उपयोग करके एक ब्लैक गैलेक्सी या फिर अदृश्य गैलेक्सी की खोज की है। किसकी खोज की है? ब्लैक गैलेक्सी की खोज की है। किसने खोज किया है? इटोली, इटालियन के शोधकर्ताओं ने, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगली हेडलाइन, इजराइल के वैज्ञानिकों ने एक स्निफिंग रोबोट विकसित किया है जो जैविक सेंसर से लैस है, ठीक है, ये याद रखेगा। किसने इसको डेवलप किया है? इजराइल के वैज्ञानिकों ने, ठीक है। अगला आपके लिए, भारत संयुक्त रूप से फिजी में बारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन करेगा। कहाँ पे करेगा? फिजी में करेगा, ठीक है, ये याद रखेगा। अगला हमारे लिए हेडलाइन जो है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 13 फरवरी 2023 को एरो इंडिया के चौदहवें संस्करण का उद्घाटन किया है, ये याद रखना है, ठीक है। अगला हेडलाइन जो है, श्रीलंका में बनाया गया प्रतिष्ठित जाफना सांस्कृतिक केंद्र। क्या? जाफना सांस्कृतिक केंद्र मतलब कल, जाफना कल्चरल सेंटर, ठीक है। 11 फरवरी 2023 को लोगों को समर्पित कर दिया गया है। इसे भारत सरकार की अनुदान सहायता से बनाया गया था, ठीक है। चलिए अगला हेडलाइन हमारे लिए निकल कर आ रहा है, अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के क्यू यहाँ पे क्यूरियोसिटी रोवर ने मंगल पर्वत की तलहटी पे लहरों से उकेरी गई चट्टानों में एक प्राचीन झील साक्ष्यों की खोज की है। एक यहाँ पर एंशियंट लेक की दोस्तों क्या किए गए हैं, खोजा गया है। कहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगा? ये मिलेगा कहाँ पर? मार्स में मिलेगा क्या? मंगल में, ठीक है, मार्स में, ये याद रखिएगा। अगले अगर हम बात करते हैं दोस्तों, अगला हेडलाइन जो है, भारत जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत पहली डिजिटल इकोनॉमी वर्किंग ग्रुप बैठक 13 फरवरी 2023 को लखनऊ में शुरू हुई है, ठीक है, कहाँ याद रखिएगा। अगला निकल कर आ रहा है जी ट्वेंटी कृषि कार्य समूह, कृषि कार्य समूह की पहली बैठक 13 फरवरी 2023 को मध्य प्रदेश इंदौर में शुरू हुई है। कहाँ पे? यहाँ मध्य प्रदेश इंदौर में, याद रखिएगा, ठीक है। कौन सी? जी ट्वेंटी कृषि कार्य समूह, ठीक है। अगला आपके लिए तो दोस्तों यहाँ पर ये रहे हेडलाइन। अब दोस्तों हम लोग यहाँ पर करेंगे उन हेडलाइंस के बेसिस पे किस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो क्या आप लोग तैयार हैं? तो हाउ इज द जोश? अगर जोश हाई है तो हाई करेंगे और यस टाइप करेंगे, जिससे मुझे ये पता चल जाए कि आप लोग क्विज के लिए अब तैयार हैं, ठीक है। तो हम लोग बढ़ेंगे पहले क्वेश्चन के साथ। तो यहाँ पे वार्म अप हो चुका है सब लोगों का, अब स्प्रिंट वाली चीज आ गई है, ठीक है। यस यस यस, चलिए बढ़ते हैं यहाँ पे हम लोग पहले क्वेश्चन के साथ। Which city will host international meet on urban river conservation? कौन सा शहर शहरी नदी संरक्षण पर अंतर्राष्ट्रीय बैठक की मेजबानी करेगा? क्या वो इंदौर करेगा, कटक करेगा, पुणे करेगा या फिर प्रयाग करेगा? जल्दी से बताइए। यहाँ पे यहाँ पे कह रहे सर पुणे पुणे पुणे, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Pune is the correct answer, ठीक है। पुणे कहाँ पर है दोस्तों? महाराष्ट्र में है, ये याद रखेंगे। कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते थोड़ा सा इसमें डिटेल में जाते हैं, ठीक है। डिटेल में जाएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा महाराष्ट्र शहरी नदी संरक्षण पर 13 और 14 फरवरी 2023 को पुणे में अपनी तरह के एक पहले दो दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन धारा 2023 की मेजबानी करेगा। धारा धारा driving holistic action for urban rivers river cities alliance के सदस्यों की वार्षिक बैठक है। यह national mission for cleaning Ganga NMCG द्वारा national institute of urban affairs के सहयोग से आयोजित किया जाता है, ये याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर दोस्तों पूछ लिया गया नदी से सवाल पूछ लिया गया, अभी नदी के ऊपर क्वेश्चन था तो नदी से एक सवाल और, which river is known as sorrow of Orissa? Orissa की शोक नदी किसे कहते हैं? जल्दी से बताएंगे। स्टैटिक जीके का क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है।
वेरी गुड, यहाँ पर पीयूष ने सबसे पहले आंसर दिया है, जस्ट ने दिया है, अमर बहुत बढ़िया, नीला, नेहा ठीक है, नफीस बहुत बढ़िया। जितने लोग महानदी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा महानदी। महानदी दोस्तों कहाँ से निकलती है? तो आपका आंसर होना चाहिए मैकाल रेंज से निकलती है, ठीक है। फिर एग्जामिनर क्या पूछेगा आपसे कि मैकाल रेंज कहाँ पर है, तब आप आंसर करोगे छत्तीसगढ़ में है, ठीक है, छत्तीसगढ़ में है। बोलेंगे इस इंपॉर्टेंट क्या है इस नदी का, तो इस इंपॉर्टेंट नदी का क्या है, इस पे दोस्तों भारत का लॉन्गेस्ट बांध है, लॉन्गेस्ट, ठीक है, सबसे लंबी बांध है, लॉन्गेस्ट डैम है और उसका नाम है हीराकुड बांध। क्या है? हीराकुड बांध है। हीराकुड बांध कौन से, अगर पूछा जाएगा जिले में है तो संबलपुर जिले में है। कहाँ पे है? संबलपुर जिले में है, उड़ीसा राज्य में है, ये आपको याद रखना है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगर हम बात करें, ये तो सौरो ऑफ उड़ीसा हो गई। अगर आपसे पूछा जाता सौरो ऑफ बिहार, मतलब बिहार की शोक नदी किसे कहा जाता है, तब आपका आंसर क्या हो जाता? कोसी हो जाता। कोसी को ही सप्तकोशी कहते हैं। क्या कहते हैं? सप्तकोशी कहते हैं। सवाल उठता है सर सप्तकोशी क्यों कहते हैं? सप्त का मतलब है सेवन, सेवन, तो इसका मतलब दोस्तों यहाँ पे इसकी सात नदी जो नदी है, सहायक नदियां हैं, सात ट्रिब्यूटरी है, जिसकी वजह से इसको सप्तकोशी कहा जाता है, ये भी याद रखेगा। फिर दोस्तों पूछा जाएगा सौरो ऑफ, सौरो ऑफ पश्चिम बंगाल मतलब वेस्ट बंगाल किस नदी को कहते हैं? तो दामोदर नदी को कहते हैं। किसको कहते हैं? दामोदर नदी को कहते हैं। अब नदियों की बात हो रही है तो दोस्तों यहाँ पे एक सवाल उठता है कि भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो भारत की सबसे बड़ी नदी गंगा नदी है। लेकिन गंगा नदी तो है, गंगा नदी निकलती कहाँ से है? तो गंगा नदी निकलती है गौमुख। कहाँ से निकलती है? गौमुख गंगोत्री से, गंगोत्री से, ठीक है, गंगोत्री से। कहाँ पर है? उत्तराखंड में। लेकिन गंगा को दोस्तों गंगा कहाँ से कहा जाता है? देवप्रयाग से कहा जाता है, ठीक है, देवप्रयाग। देवप्रयाग से पहले गंगा नदी एग्जिस्ट नहीं करती है, मतलब यहाँ पे देवप्रयाग पे दो नदियां मिलती हैं, ठीक है। कौन कौन सी नदियां मिलती है, ये सवाल एग्जाम में पूछा जाता है। तो अलकनंदा मिलती है और दूसरी भागीरथी रिवर मिलती है, और जब दोनों मिलते हैं दोस्तों तब यहाँ पर देवप्रयाग के बाद इसको गंगा नदी कहा जाता है। और गंगा नदी दोस्तों सबसे बड़ी नदी है जिसकी लेंथ है 25-25 किलोमीटर, ये भी आपको याद रखना है। गंगा नदी के किनारे फेमस सिटियां, सिटीज हैं जैसे कि प्रयागराज है। कौन से दोस्तों? प्रयागराज है, याद रखिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद अगर आप पूछेंगे तो और कौन सी है, तो पटना है। क्या है? पटना है, ये याद रखिएगा, ठीक है। चले आगे, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा, 11th Indo Mongolia joint working group meeting was held in which city. ग्यारहवीं भारत मंगोलिया संयुक्त कार्य समूह की बैठक किस शहर में आयोजित की जाएगी? जयपुर, दिल्ली, मुंबई, बैंगलोर। कहां पे की जाएगी?
दिल्ली कह रहे हैं यहाँ पे, अ, मोनू लोबजेंग कह रहे हैं दिल्ली होना चाहिए, नफीस दिल्ली के साथ गीता, तो यहाँ पे दिल्ली दिल्ली, तो दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा दिल्ली, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, मतलब अगला थोड़ा सा डिटेल में चलते हैं। पहले तो इसके भारत मंगोलिया संयुक्त कार्य समूह की ग्यारह, अ, ग्यारहवीं बैठक जो है 10 फरवरी 2023 को नई दिल्ली में आयोजित की गई है। दोनों देशों ने विभिन्न द्विपक्षीय रक्षा सहयोग पह, पहलों की प्रगति की समीक्षा और सहयोग के यहाँ पे मौजूदा क्षेत्रों को आगे बढ़ाने की आ, के लिए उपयोग यहाँ पर उपायों की पहचान की है। भारत ने 1955 में मंगोलिया के साथ राजनयिक संबंध स्थापित किए और मंगोलिया के साथ संबंधों को राजनीतिक साझेदारी में विकसित किया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आप मैप में देख पा रहे होगे मंगोलिया आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। मंगोलिया एक्चुअली सैंडविच है दो कंट्रियों के बीच में, आप देख पाओगे, ठीक है। एक तो रशिया आप ऊपर की तरफ देख पाओगे रशिया है, ठीक है, और दूसरी जो है दोस्तों वो चाइना, चाइना नीचे की तरफ है। तो इन दोनों दोस्तों इन दोनों देशों के बीच में जो एक तरीके से सैंडविच बन गया है, दो ऊपर से ब्रेड है, ठीक है, बीच में क्या है पोटैटो आलू है, ठीक है। मंगोलिया ये याद रखिएगा। मंगोलिया की कैपिटल क्या है, उलन बतर है। क्या है दोस्तों, उलन बतर है, ठीक है, ये याद रखेगा। तो आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि जो मंगोलिया है वो किन दो देशों के बीच में है, तो रशिया और चाइना के बीच में है, ये याद रखेंगे, ठीक है। अब हम यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों, what is the name of desert located in Mongolia. Mongolia के पास दोस्तों, मंगोलिया चाइना के पास में एक दोस्तों बहुत बड़ा वो है मरुस्थल है, वो कौन सा है जल्दी से बताइए। वेरी गुड, यहाँ पे गोट बहुत बढ़िया, Neela very good, Harsh, Monu, Piyush, James Bond very good. जितने लोग यहाँ पर कह रहे हैं होना चाहिए गोबी डेजर्ट, उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्या होगा, गोबी डेजर्ट हो जाएगा, ठीक है। अभी दोस्तों मैप में आपने अगर देखा नहीं ध्यान से तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, गोबी डेजर्ट जो है चाइना और मंगोलिया के पास में है, ठीक है। गोबी डेजर्ट ये रहा, ठीक है। चलिए अब दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करते हैं, अगर आपसे पूछेंगे कि अटकामा डेजर्ट कहाँ पर है, ठीक है, अटकामा डेजर्ट, क्या अटकामा डेजर्ट जो है साउथ अमेरिका में है क्या, फटाफट से बताइएगा, साउथ अमेरिका में है क्या, ठीक है। इसके अलावा अगर पूछेंगे सहारा डेजर्ट, सहारा डेजर्ट कहाँ पर है, तो सहारा डेजर्ट जो है ये कहाँ पे है, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में है, ठीक है, अफ्रीका में है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि थार डेजर्ट, जिसको हम लोग ग्रेट इंडियन डेजर्ट भी कहते हैं, थार डेजर्ट ये इंडिया में है, कहाँ पे है, इंडिया में है। गोबी डेजर्ट क्या यहाँ पे है, मंगोलिया में है, मंगोलिया चाइना में, ठीक है। तो यहाँ पर ये याद रखिएगा मंगोलिया चाइना, मंगोलिया चाइना में, ठीक है, मंगोलिया चाइना में है। और अगर हम बात करते हैं कि और कौन सा पूछा जा सकता है, तकला कलाम, तकला कलाम कहाँ पर है दोस्तों, जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए, ये होमवर्क लिख लीजिए, फर्स्ट होमवर्क है आप लोगों के लिए। कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि तकला कलाम जो मरुस्थल है ये आपको कहाँ पर देखने को मिलता है। देखिए अगर सबसे बड़ा डेजर्ट पूछा जाएगा, लार्जेस्ट डेजर्ट पूछा जाएगा, तो देखिए डेजर्ट वो नहीं होता सिर्फ जहाँ पर आपको सैंड मिले, रेत मिले, सिर्फ उसको डेजर्ट नहीं कहते। डेजर्ट वो होता है जहाँ पर दोस्तों क्रॉप्स वगैरह ना उगाए जा सके, ठीक है, एकदम खाली पड़ा रहे। जैसे अंटार्कटिका, अंटार्कटिका भी एक डेजर्ट है, ठीक है, लेकिन वो कोल्ड डेजर्ट है, ये याद रखिएगा। अंटार्कटिका जो है कोल्ड डेजर्ट है, याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपके लिए, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा डिटेल देख लेते हैं मंगोल के बारे में। मंगोल के बारे में अगर हम देखें तो इसकी कैपिटल क्या है? उलन बतर है। अभी हमने थोड़ी देर बाद पहले बात की है, उलन बतर इसकी कैपिटल है। इसकी करेंसी क्या है? इसकी करेंसी है मंगोलियन तुगरिक। क्या है? मंगोलियन तुगरिक इसकी करेंसी है। इनकी लैंग्वेज क्या है? मंगोलियन है। क्या है? मंगोलियन इनकी ऑफिशियल लैंग्वेज है। प्रेसिडेंट आपको मिलेंगे उखनागिन कुर, यहाँ पे कुरे कुरेलसुख, क्या उगनकरीन कुरुसेक, ठीक है, ये याद रखिएगा। ये एक लैंडलॉक कंट्री है। लैंडलॉक मतलब दोस्तों जो दोनों सब जगह से किससे घिरा हो? जमीन से घिरा हो, पानी से इसका कोई संबंध ना हो, ठीक है, ये याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगले उस पर बढ़ेंगे प्रश्न में। CP Radhakrishnan has been appointed as governor of which state. दोस्तों सीपी राधाकृष्णन को किस राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया गया है? क्या वो छत्तीसगढ़ है, उड़ीसा है, नागालैंड है या फिर यहाँ पे झारखंड है? दोस्तों आपको पता है अभी तेरह तेरह गवर्नर दोस्तों नए नियुक्त किए गए हैं, ठीक है, अलग अलग राज्य के, जिसमें से बारह स्टेट के हैं और एक यूनियन टेरिटरी का है, ठीक है। तो फटाफट से बताइए जो सीपी राधाकृष्णन जी है वो किस राज्य के बने हैं? तो यहाँ पे डी ऑप्शन, डी ऑप्शन, जितने लोग डी ऑप्शन कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा Jharkhand is the correct answer. Jharkhand की कैपिटल क्या है? रांची है। क्या है? रांची है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तीन सौ पंचानवे लोग लाइव है, फटाफट से लाइक और शेयर करते हुए साढ़े चार सौ के ऊपर लेके चलते हैं फटाफट से, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करते हैं जो अभी न्यूली अपॉइंटेड है, ध्यान से देखिएगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। यहाँ पे सारा मेंशन है नेम, बात करते हैं एक एक करके, ठीक है। देखिए जस्टिस एस अब्दुल नजीर जो है वो आंध्र प्रदेश के राज्यपाल बनाए गए हैं। कौन? जस्टिस एस अब्दुल नजीर, कहाँ के? आंध्र प्रदेश के। रमेश बैस, बहुत इंपॉर्टेंट, रमेश बैस जो है महाराष्ट्र के बनाए गए। कहाँ के? महाराष्ट्र के बनाए गए हैं। ब्रिगेडियर बीडी मिश्रा जो है ये लद्दाख के बनाए गए हैं। कौन? यहाँ पे ब्रिगेडियर बीडी मिश्रा। गुलाब चंद कटारिया को असम का बनाया गया। कहाँ का? असम के राज्यपाल बनाए गए हैं। लक्ष्मण प्रसाद आचार्य जो है वो सिक्किम के बने हैं। कहाँ के? सिक्किम के। और सीपी राधाकृष्णन जो अभी आपसे सवाल में पूछा गया था वो कहाँ के हैं? झारखंड के। कहाँ के? झारखंड के हैं। शिव प्रताप शुक्ला ये हिमाचल प्रदेश के हैं। कहाँ के हैं? हिमाचल प्रदेश के हैं शिव प्रताप शुक्ला जी, ठीक है। उसके बाद करें लेफ्टिनेंट जनरल केटी परनायक जो है ये अरुणाचल प्रदेश के हैं। कहाँ के हैं? अरुणाचल प्रदेश के हैं। विश्वभूषण हरिचंदन कहाँ के हैं? छत्तीसगढ़ के हैं, ठीक है। यहाँ पे फागू चौहान मेघालय के हैं। कहाँ के हैं? फागू चौहान मेघालय के हैं, जो कि पहले बिहार के थे, ठीक है। राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर बिहार के बने हैं, ठीक है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ये, ठीक है। अनसुईया यूके जो कि पहले छत्तीसगढ़ की थी, अब वो मणिपुर की है। कहाँ की? मणिपुर की है। और ला गणेशन जो है नागालैंड के हैं। तो ये दोस्तों टोटल जो है आपके अभी जो राज्यपाल बदले गए हैं वो आपके सामने है, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट फटाफट से ले लीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, उम्मीद करता हूं आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अगला आपके लिए दोस्तों यहां पर पूछा गया है, in which article of the Indian constitution is governor mentioned. दोस्तों भारत के, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में आपको राज्यपाल के बारे में मेंशन किया गया है, ये बताइए फटाफट से अगर आपको पता है तो। यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए 63 नहीं है दोस्तों, यहाँ पे हर्ष का करेक्ट आंसर है और जस्ट नहीं, नफीस का करेक्ट नहीं है। हाँ जी 153, 153 कौन सा है? आर्टिकल 153 है, ये आपको याद रखना है, ये आपसे पूछा जाता है गवर्नर के बारे में। देखिए गवर्नर के पास क्षमादान की शक्ति होती है। किसकी शक्ति होती है? पार्डनिंग पावर की। किसकी? पार्डनिंग। जिस तरीके से राज दोस्तों राष्ट्रपति के पास होती है, इनके पास भी होती है। आर्टिकल 161 में, किसमें होती है? 161 में होती है, ठीक है। और अगर मैं बात करूं इनके पास ऑर्डिनेंस जारी करने का भी पावर होता है, ठीक है, अध्यादेश जारी करने की भी शक्ति होती है, राष्ट्रपति के पास भी होती है, इनके पास भी होती है। इनके पास किस अनुच्छेद के तहत होती है? आर्टिकल 213 के तहत होती है। राज्यपाल जो होते हैं दोस्तों, एक राज्यपाल एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है। ये सातवें संशोधन के तहत लाया गया था, सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के तहत लाया गया था कि एक राज्यपाल जो है एक से ज्यादा राज्यों का राज्यपाल हो सकता है, ये आपको याद रखना है। देखिए दो चीज मैं आपको यहाँ पर बता दूं दोस्तों, लद्दाख की अगर बात करो तो यहाँ पे लद्दाख के कौन बने हैं? ब्रिगेडियर। हमें दोस्तों किस बॉर्डर के पास है, ठीक है, चाइना और दोस्तों अगर हम पाकिस्तान या फिर बॉर्डर की बात करें तो हमें ब्रिगेडियर, लेफ्टिनेंट वैसा चाहिए होता है, कोई स्ट्रांग बंदा चाहिए, जनरल हो, ब्रिगेडियर, ऐसे याद करने का तरीका है। तो कौन बने हैं? बीडी मिश्रा बने हैं लद्दाख के, ध्यान दीजिएगा। अरुणाचल प्रदेश भी बॉर्डर पे है, तो अरुणाचल प्रदेश के कौन है? जनरल, जनरल है, लेफ्टिनेंट जनरल केटी परनायक, ठीक है, रिटायर्ड है ये भी। तो इस तरीके से अपन याद कर सकते हैं, जो बॉर्डर वाले हैं ना उनको यहाँ पे क्या होना चाहिए भैया, एकदम स्ट्रांग होना चाहिए, तो इस तरीके से याद रखेंगे, ठीक है। अगर अब हम बात करते हैं तो दोस्तों गवर्नर की हम बात कर रहे थे यहाँ पे, तो गवर्नर की अगर हम जब बात कर रहे हैं तो आप लोग को बताना है कमेंट करके कि आंध्र प्रदेश के गवर्नर, ये सेकंड होमवर्क लिख लीजिए, ठीक है, सेकंड होमवर्क कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है, सेकंड होमवर्क लिख लेंगे, ये आपसे पूछा जाएगा। अच्छा, गवर्नर अगर आपको बनना है तो आपकी न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए, मिनिमम एज आपसे एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है कि अगर आपको राज्यपाल बनना है तो आपकी न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए, 35 वर्ष होनी चाहिए। कितनी? 35 वर्ष होनी चाहिए, ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है। अगर मैं बात करता हूं दोस्तों, अभी आपने कहा सर कि पार्डनिंग पावर, क्षमादान की शक्ति जो है राष्ट्रपति के पास भी है, गवर्नर के पास भी है। तो राष्ट्र गवर्नर के पास तो आर्टिकल 161 में है, तो प्रेसिडेंट के पास किस आर्टिकल में है? तो मैं प्रेसिडेंट की अगर मैं बात करता हूं तो प्रेसिडेंट दोस्तों सबसे पहले तो आर्टिकल किस में मेंशन है, आर्टिकल 52 में है, ठीक है। और इनकी पार्डनिंग पावर मतलब क्षमादान की शक्ति किस में मेंशन है, क्षमादान की जो है शक्ति आर्टिकल 72 में है, ठीक है। अगर आपसे पूछेंगे इनके पास ऑर्डिनेंस जारी करने की शक्ति किसमें है, तो ऑर्डिनेंस जारी करने की शक्ति जो है आर्टिकल 123, 123 में है। इस बार आपसे सवाल क्या पूछा गया था कि आर्टिकल 143 जो है ये किससे संबंधित है, तो आर्टिकल 143 आपके एग्जाम में जो पूछा गया था ये संबंधित है प्रेसिडेंट की एडवाइस, मतलब प्रेसिडेंट के पास ये शक्ति है कि वो एडवाइस ले सकते हैं चीफ जस्टिस से, ठीक है, ये याद रखिएगा, ये पूछा गया था, ठीक है। 410 लोग लाइव है, फटाफट से लाइक और शेयर करते हुए चलते हैं अगला क्वेश्चन आपके लिए दोस्तों। A two day G twenty empower inception meeting was held in which city? किस शहर में दो दिवसीय G twenty empower inception meeting आयोजित की गई है? आगरा, दिल्ली, लखनऊ और नोएडा। जल्दी से बताइए। यहाँ पे कह रहे हैं आगरा होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे हैं सर लखनऊ होना चाहिए, आगरा रंजीता कह रहे हैं, तरुण, काजल, इंदु। तो आगरा जितने लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, Agra is the correct answer. चलिए अच्छा दोस्तों, यहाँ पे लखनऊ ऑप्शन में दिया है, लखनऊ का नाम अभी हाल ही में बदला गया है, लखनऊ का नाम क्या कर दिया गया है, लक्ष्मणपुर कर दिया गया है क्या? जल्दी से बताइए, यस और नो। अगर यस है तो आगे बढ़ते हैं, नो है तो फिर आप बताएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। यहाँ पे मतलब थोड़ा डिटेल में जाते हैं पहले तो, ठीक है। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के जी ट्वेंटी अधिकारिता समूह की बैठक 11 और 12 फरवरी को 2023 को आगरा के उत्तर प्रदेश शहर में आयोजित की गई है। बैठक का विषय था महिलाओं को सभी क्षेत्रों में नेतृत्व करने के लिए सशक्त बनाना, डिजिटल कौशल और भविष्य कौशल की भूमिका। और कार्यक्रम के दौरान यहाँ पे ग्रास रूट महिलाओं को द्वारा उत्पाद और सेवाएं पर एक प्रदर्शनी भी आयोजित की गई, ठीक है। देखिए महिला एवं बाल विकास मंत्री जो है वो कौन है, स्मृति ईरानी जी। आपको यहाँ पे राइट साइड में देखने को मिल रही है, स्मृति ईरानी जी है, इनका नाम आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, ठीक है। और यहाँ पर आपसे पूछा गया है हु फाउंडेड आगरा। दोस्तों आगरा की स्थापना किसने की थी ये आपसे पूछ लिया गया है, जल्दी से बताइए आगरा का गठन किसने किया था। अगर आपको याद है तो बता सकते हैं, इतिहास का ये स्टैटिक जीके का एक पार्ट है, ठीक है, जल्दी से बताएंगे। वेरी गुड, पीयूष ने सबसे पहले बताया है, बहुत ही बढ़िया। साक्षी ने बिल्कुल करेक्ट आंसर बताया, मोनू जी बिल्कुल सही जा रहे हैं, ठीक है, वेरी गुड। यहाँ पे जितने लोग कह रहे हैं sir Sikandar Lodi, very good, Rahul, गोट, जस्ट, योगेश, बहुत बढ़िया। यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिकंदर लोधी, क्या हो जाएगा, सिकंदर लोधी हो जाएगा, ठीक है। सिकंदर लोधी की अगर मैं बात करूं, ये कौन सी डायनेस्टी को बिलोंग करता था, तो लोधी डायनेस्टी को। किस डायनेस्टी को बिलोंग करता था, लोधी डायनेस्टी को बिलोंग करता था। लोधी डायनेस्टी ने राज किया था कहाँ पे, दिल्ली में। कहाँ पे, दिल्ली, दिल्ली सल्तनत था, ठीक है, इन ये दिल्ली के सल्तनत थे, याद रखिएगा। ये दोस्तों पांचवें नंबर पे थे, पांचवें नंबर पे, ठीक है। टोटल पांच, पांच यहाँ पे वो जो सल्तनत थी उन्होंने राज की थी, ठीक है। लोधी डायनेस्टी को फाउंड किसने किया था? बहलोल लोधी ने किया था। किसने? बहलोल लोधी ने इसको फाउंड किया था, ये आपको याद रखिएगा, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि आखिरी राजा लोधी डायनेस्टी का कौन था, लास्ट जो किंग था वो था दोस्तों इब्राहिम लोधी, इब्राहिम लोधी था। और इब्राहिम लोधी जो है 1526 में, 1526 में पानीपत के युद्ध में, फर्स्ट पानीपत का युद्ध जो था उसमें ये हार गया था, ठीक है। और वहां पर बाबर ने जो है मुगल राज्य की स्थापना कर दी, ठीक है, मुगल साम्राज्य की। अगर मैं बात करता हूं कि सर आपने बताया पांच दोस्तों डायनेस्टी ने राज किया, वो पांच डायनेस्टी कौन सी थी, उसके लिए हमने ट्रिक याद की थी, आप लोग को पता है सख्त से लोग, जो दिल्ली सल्तनत के लोग थे वो बड़े सख्त थे, ऐसे हम लोग याद कर सकते हैं सख्त से, ठीक है। स से क्या हो जाएगा? स्लेव डायनेस्टी। क्या हो जाएगा? स्लेव डायनेस्टी, जिसको आप लोग कहते हो ममलूक वंश। क्या कहते हो? ममलूक वंश, और इसी को कहते हो आप लोग गुलाम वंश, राइट। के से क्या हो जाएगा? खिलजी डायनेस्टी, खिलजी या कई जगह आपको खलजी भी लिखा हुआ मिलेगा। टी से क्या होगा? तुगलक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तुगलक हो जाएगा। से से क्या होगा? सैयद डायनेस्टी हो जाएगी। और लो से क्या हो जाएगी? लोधी डायनेस्टी, ठीक है। तो यही दोस्तों क्रमशः है, देखिए क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर जो है यही है। सबसे पहले स्लेव आया, फिर खिलजी आए, फिर तुगलक आए, फिर सैयद आए, फिर लोधी आए, ठीक है। तो ये आप लोग क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर भी याद कर सकते हो, ठीक है। चलें आगे एक तरफ, ठीक है, अगले क्वेश्चन पढ़े। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, Booster 7 static fire test of 31 engine was performed by which of the following agencies? निम्नलिखित में से किस एजेंसी द्वारा 31 इंजनों का बूस्टर 7 स्टैटिक फायर टेस्ट किया गया है? नासा, इसरो, स्पेसएक्स और जैक्सा। किसके द्वारा किया गया है? यहाँ पे नासा नासा कह रहे हैं, तो यहाँ पे कुछ लोग स्पेस एक्स कह रहे हैं, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा स्पेस एक्स। स्पेस एक्स ने किया है, ठीक है। स्पेस एक्स अगर मैं बात करता हूँ किसके द्वारा ओन किया गया है, ये स्पेस एक्स किसकी कंपनी है, तो यह एलोन मस्क की। किसकी है? एलोन मस्क की है। एलोन मस्क की अगर मैं बात करता हूँ तो इनकी एक और कंपनी है जिसका नाम है टेस्ला। क्या है? टेस्ला, ये भी याद रखेंगे। अगर हम बात करें, इन्होंने अभी हाल ही में एक और कंपनी को ओन किया है जिसका नाम है ट्विटर। किसका है दोस्तों? ट्विटर। ट्विटर की स्थापना कब हुई थी? 2006 में हुई थी। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? सैन फ्रांसिस्को में है। कहाँ पे? सैन फ्रांसिस्को में है ट्विटर का हेडक्वार्टर, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, थोड़ा डिटेल में जाते हैं। तो दोस्तों स्पेस एक्स ने एक यहाँ पर सटीक फायर प्रशिक्षण किया है, ठीक है, जिसमें फरवरी 2023 में बूस्टर 7 के रूप में जाना जाने वाला एक स्टारशिप प्रथम चरण प्रोटोटाइप ने अपने 33 रैप्टर इंजनों में से 31 को प्रज्वलित किया है, ठीक है। शिप 24 नामक एक स्टारशिप प्रोटोटाइप में सुपर हैवी नामक एक विशाल बूस्टर और स्टारशिप के रूप में जाना जाने वाला ऊपरी चरण अंतरिक्ष यान है। और स्टारशिप और सुपर हैवी दोनों को पूरी तरह से पुनः प्रयोजित प्रयोज्य होने के लिए डिजाइन किया गया है और दोनों स्पेसएक्स की अगली पीढ़ी के रैप्टर इंजन द्वारा संचालित किए जाएंगे, ठीक है, याद रखेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों अगर हम बात करते हैं कि एलोन मस्क की, तो आपको कमेंट करके बताना है कि एलोन मस्क ने, ये होमवर्क नंबर आपका थर्ड होगा ना शायद, थर्ड, हाँ थर्ड होमवर्क होगा शायद, थर्ड होमवर्क आपको कमेंट करके बताना है कि एलोन मस्क ने किस वर्ष में टेस्ला की शुरुआत की थी, ठीक है। उसके साथ साथ बताना है स्पेस एक्स की शुरुआत कब की गई, ठीक है। ये आपके होमवर्क रहेंगे। चलिए आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, यहाँ पर आपको थोड़ा सा डिटेल में दिया गया है। SpaceX Exploration Technology Corp is in American spacecraft manufacture, launcher and satellite communication corporation. It is headquarter at Hawthorne, Hawthorne California. कहाँ पर है इसका हेडक्वार्टर? हैथॉर्न कैलिफोर्निया में है। देखिए अगर स्पेस एक्स की बात करें तो इसको कब फाउंड किया गया था? 2002 में किया था, ठीक है, 2002 में किया गया है बाय एलन मस्क, ये याद रखिएगा। With the stated goal of reducing space transportation cost to enable the colonisation of Mars. दोस्तों इन्होंने कहा था कि जितने भी ये जो कॉस्ट लग रही है जाने की ट्रांसपोर्टेशन की, उसको कम किया जाएगा, उसको आइडिया रखते हुए इसको बनाया गया था, ठीक है। आगे बढ़े तो यहाँ पर स्पेस एक्स को कब फाउंड किया गया? 2002 में किया गया। होमवर्क मैंने आपको स्पेस एक्स का दिया था तो आपको तो यहाँ पर मिल गया 2002, लेकिन अभी आपको टेस्ला का कमेंट करके बताना रहेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। PM Narendra Modi inaugurated first phase of Delhi Mumbai expressway, the event took at which place? PM Narendra Modi ने दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे के पहले चरण का उद्घाटन किया है। आयोजन किस स्थान पर हुआ है? दिल्ली, दौसा, मुंबई और जयपुर। कहां पर किया गया है? दौसा किया गया है, ऋषभ कह रहे हैं, ओके। यहाँ पे कुछ लोग दिल्ली कह रहे हैं, कुछ लोग मुंबई। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा दौसा, दौसा में किया गया है। अब दौसा कहाँ पर है दोस्तों, ये कमेंट करके आपको बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। ये राजस्थान में क्या दौसा, ठीक है। चलिए देखते हैं थोड़ा सा डिटेल में, ठीक है। अगर हम बात करते हैं, एक थोड़ा सा नजर देख लेते हैं यहाँ पे, a look at Sohna Dausa stretch. Sohna Dausa stretch अगर आप देख पा रहे होगे तो ये देखिए मुंबई, हम बात कर रहे थे मुंबई दिल्ली एक्सप्रेसवे की, ठीक है। लेकिन अभी जो पहला जो इसका ये हुआ है तो ये कहाँ से है? दौसा से सोहना। तो दौसा ये है, सोहना ये है, ठीक है। दौसा और सोहना कहाँ पर आ रहे हैं? राजस्थान में आ रहे हैं, ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये पूरा दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे है, दिल्ली से लेकर पूरा मुंबई तक, जिसमें सूरत, वडोदरा, गोधरा, दाहोद, रतलाम, मुकुंदरा, कोटा, रणथंभौर, दौसा, सोहना, गुरुग्राम और दिल्ली, ये सारे जो फेमस सिटीज हैं ये इसके बीच में रहेंगे, ठीक है। इसकी टोटल लेंथ की अगर मैं बात करूं तो 1380 इसकी किलोमीटर इसकी लेंथ है। टोटल जो कॉस्ट इसकी आ रही है उस कितनी है? अंठानवे हजार दो सौ तैंतीस करोड़, 98,233 करोड़ जो है इसकी टोटल कॉस्ट आ रही है। अगर मैं बात करता हूं कि किस राज्य में कितना दोस्तों किलोमीटर जो है इसकी लेंथ रहेगी, तो अगर हम दिल्ली में बात करें, दिल्ली में नौ, अगर 9 किलोमीटर है, हरियाणा में 160 किलोमीटर, राजस्थान में 374 किलोमीटर, मध्य प्रदेश में 245, गुजरात में 423 और महाराष्ट्र में एक तो सबसे ज़्यादा जो है, जो ये इसकी लेंथ रहेगी वो कहाँ पर रहेगी? गुजरात में 423 किलोमीटर रहेगी, ये आपको याद रखना है, ठीक है। फ्रॉम सोहना टू दौसा, इसमें कितना दोस्तों डिस्टेंस है? 246 किलोमीटर का डिस्टेंस है। इसको इनोग्रेट कर दिया गया है 12 फरवरी को, ठीक है। आज है 14 फरवरी, दो दिन पहले इसको इनोग्रेट कर दिया गया है, ठीक है, ये याद रखिएगा। देखिए आठ लेन रहेंगी इसमें, आठ लेन रहेंगी, एक्सपेंडेबल टू बारह, इसको दोस्तों बाद में बारह भी किया जा सकता है। आठ लेन अभी है, ठीक है, लेकिन इसको इस तरीके से डिजाइन किया गया कि आगे चल के इसको बारह में कन्वर्ट किया जा सकता है। टोटल जब कॉस्ट है दस हजार चार सौ crore, cost of the stretch दस हजार चार सौ करोड़ जो है यहाँ पे अभी इस स्ट्रेच के लिए लगा है। कहाँ से? दौसा और सोहना तक। टोटल कितना लगेगा? 98,233, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। अब इसके देखिए कि इसके की फीचर्स क्या क्या है, फायदे क्या क्या रहेंगे। ठीक है, 75 वे साइड एम्यूनिटीज रहेगी, 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से यहाँ पे चला सकते हैं गाड़ियाँ, सोलर पावर लाइटिंग रहेगी, रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम भी इस पे सेट किया गया है, ठीक है, याद रखिए। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले फटाफट से लाइक और शेयर जिन्होंने नहीं किया फटाफट से करते चलेंगे, ठीक है। अगला दोस्तों आपके लिए ये रहा longest national highway of India, सबसे बड़ा लम, जो या फिर मैं कहूँ सबसे लंबा जो नेशनल हाईवे है भारत का वो कौन सा है, जल्दी से बताइए अगर आपको पता है। वेरी गुड जस्ट पीयूष, हर्ष, बहुत बढ़िया, Ranjita, very good Vimal. N H forty four, देखिए पहले एन एच सेवन हुआ करता था, पहले एन एच सेवन हुआ करता था, लेकिन अब कौन सा हो गया है? एन एच फोर्टी फोर हो गया है, ये भी याद रखेंगे, ये आपसे पूछा जाता है। ये तो दोस्तों नेशनल हाईवे की बात हो गई। अगर पूछा जाएगा कि नेशनल वाटरवे सबसे बड़ा कौन सा है, ठीक है, नेशनल वाटरवे, तो नेशनल वाटरवे वन सबसे बड़ा है, ठीक है। कहाँ से कहाँ तक है? यहाँ अगर हम बात करें प्रयागराज से हल्दिया तक, ठीक है, प्रयागराज से हल्दिया तक है, जिसकी लेंथ कितनी है? 1620 किलोमीटर है, ये तो बात रखिएगा, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा ऐसी कौन सी ट्रेन है जो सबसे लंबा सफर तय करती है, वो है विवेक एक्सप्रेस। कौन सी है? विवेक एक्सप्रेस है, ये याद रखेंगे। कहाँ से कहाँ तक? तो धुबरी से लेके, धुबरी जो कि आसाम में है, वो कन्याकुमारी तक। कहाँ तक? कन्याकुमारी तक, ठीक है, ये याद रखेंगे, कन्याकुमारी तक। तो ये सबसे ज़्यादा लंबा सफ़र तय करती है, ये आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। अगले उस पर बढ़े, वेरी गुड, यहाँ पे कंचन, सुश, सुशिता, हर्ष, काजल, ज्योति। अगला आपके लिए ये रहा, ठीक है। यहाँ पर पूछा गया है recently HAL delivered advance light helicopter mark three to which country. हाल ही में हाल ने किस देश को एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर मार्क थ्री दिया है? मालदीव, श्रीलंका, मॉरिशियस और यूक्रेन। जल्दी से बताइए। मॉरिशियस, मॉरिशियस यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मॉरिशियस करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? मॉरिशियस यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब बा, बात करते हैं थोड़ा सा डिटेल में। हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड जो है उन्होंने फरवरी 2023 में मॉरिशियस सरकार को एक उन्नत हल्का हेलीकॉप्टर मार्क थ्री जो है संस्करण दिया है। हाल ही दोस्तों हॉल जो है जनवरी दो में A L H M K three के निर्यात के लिए मॉरिशस सरकार के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया था, ठीक है। यह 5.5 टन रेंज में बहुभूमिका, बहुमिशन, बहुमुखी हेलीकॉप्टर और उन्नत राडार, इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सेंसर और पावर इंजन से लैस है, ठीक है, याद रखेंगे। अब यहाँ पर दोस्तों आप देख पाओगे मॉरिशस आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है, आपको छोटे छोटे से आइलैंड मिले, मिलेंगे। अच्छा, आर्कियोपेलगो दोस्तों कई बार आपने सुना होगा ये शब्द आर्कियोपेलगो, ठीक है, ये याद रखिए आर्कियोपेलगो, ठीक है, ये क्या होता है ये कई बार पूछा जाता है। तो आर्कियोपेलगो होता है ग्रुप ऑफ आइलैंड, क्या होता है, ग्रुप ऑफ आइलैंड होता है। ये कई बार आपने शब्द सुना होगा तो इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। मॉरिशस आपको दोस्तों सारी चीजें देखने को मिल रही होगी। कैपिटल आपको यहाँ पर मॉरिशस का पोर्ट लुइस देखने को मिल रहा है, क्या मिल रहा है, पोर्ट लुइस, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए इस आगे बढ़ते हैं। आगे दोस्तों आपको ये बताना है कि मॉरिशस तो आपको पता ही है, आपको मालदीव बताना है कि मालदीव की कैपिटल क्या है। सभी लोग कमेंट करके, सिंपल सा क्वेश्चन है दोस्तों, इसको होमवर्क नहीं देंगे, इसको यहीं पर आप कर लीजिए फटाफट से। मालदीव की कैपिटल क्या है? वेरी गुड पीयूष, गोट, बहुत ही बढ़िया, हर्ष, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। माले जो है कैपिटल है मालदीव की, ये याद रखेंगे क्या है, माले इसकी कैपिटल है, पूछा जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, मॉरिशस के बारे में अगर मैं बात करता हूं तो इसकी कैपिटल क्या है, इसकी कैपिटल है पोर्ट लुइस, ठीक है। अगर हम बात करते हैं, देखिए France took control over Mauritius in 1715 and renamed Isle de France. France दोस्तों पहले मॉरिशस पे राज करता था और इसने क्या किया था, इसका नाम बदल दिया था Isle de France. It was the only known home to the bird dodo which went extinct sometimes between 1662 to 1690। दोस्तों डोडो एकमात्र ऐसी बर्ड थी जिसके लिए ये प्लेस थी, ठीक है, वो जाते थे वहां पे, लेकिन अब वो क्या हो गए, विलुप्त हो चुके सोलह से सोलह सौ नब्बे के समय में, ठीक है। अगर हम करेंसी की बात करें, मॉरिशियन रुपी है यहाँ की करेंसी, ऑफिशियल लैंग्वेज इंग्लिश है और प्रेसिडेंट जो है पृथ्वीराज सिंह रूपन है, ठीक है, याद रखें। प्राइम मिनिस्टर परविंद जगन्नाथ है। चले आगे की तरफ, चले आगे बढ़ते हैं। अगला आपके लिए second Indian rice congress took place in which city. दूसरी भारतीय चावल कांग्रेस किस शहर में आयोजित की गई है? हैदराबाद, दिल्ली, बैंगलोर और कटक। कहाँ पे की गई है जल्दी से बताइए। यहाँ पे कटक कह रहे हैं पीयूष, ओके। हर्ष कह रहे हैं सर फोर होना चाहिए, फोर यहाँ पे सृष्टि, निशा, लोबजैंग, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा Cuttack. Cuttack is the correct answer, ठीक है। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा डिटेल में। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 11 फरवरी को कटक उड़ीसा में राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान में दूसरी भारतीय चावल कांग्रेस का उद्घाटन किया है। 2023 कांग्रेस का आयोजन ट्रांसफॉर्मिंग राइस रिसर्च थीम के तहत किया गया था। यह वैश्विक खाद्य संकट संकट और हाल के वैज्ञानिक विकास के केंद्रित है, जो चावल की फसलों के उत्पादन और उपज को बढ़ाने में मदद करेगा, ठीक है, ये याद रखेंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा कटक के बारे में आपको बताया है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम देखें Cuttack is called silver city. किस, अब देखिए निकनेम आपसे पूछा जाता है, जिस तरीके से जयपुर को पिंक सिटी कहते हैं, नागपुर को ऑरेंज सिटी कहते हैं, हैदराबाद को सिटी ऑफ पर्ल कहते हैं। उसी तरीके से आपसे पूछा जाएगा कटक को क्या कहा जाता है, तो सिल्वर सिटी के नाम से जाना जाता है and has several heritage values, ठीक है। यहाँ पे फेमस प्लेसेस कौन कौन सी है? जगन्नाथ टेम्पल है, चौहत्तर किलोमीटर दूर है कटक से। कोणार्क सिटी है जो कि पैंसठ किलोमीटर है कटक से दूर। नंदनकानन नेशनल पार्क है, चिल्का लेक है, ठीक है। It is on peninsula flanked of Mahanadi river to the north the Kathajodi river, ठीक है। यहाँ पर आपको बताया गया कथजोड़ी के दक्षिण में और महानदी के उत्तर में ये अवेलेबल है, ठीक है, चले लोकेटेड है। आगे बढ़ते हैं अगले उस पर, तो इन विच ईयर, देखिए कांग्रेस की बात हो रही थी तो यहाँ पर थोड़ा सा इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में देखते हैं इतिहास में जाके। In which year Indian National Congress founded, जल्दी से बताइए किस वर्ष में इसको गठित किया गया था इंडियन नेशनल कांग्रेस को? 1885, 1885, बहुत बढ़िया दोस्तों। अगर मैं बात करूं इसको 1885 में किया गया था, किसके द्वारा, किसके समय में किया गया था? डफरिन के समय में। किसके समय में? डफरिन के समय में। किसने इसको फाउंड किया था? ए ओ हुमे ने किया था, ठीक है। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? डब्ल्यू सी बनर्जी ने की थी, ठीक है, याद रखिएगा। कहाँ कहाँ पर ये अधिवेशन हुआ था? बॉम्बे में ये सेशन हुआ था, ठीक है। सवाल क्या क्या पूछे जाते हैं कि बताइए पहले पारसी, मैंने आपको बताया था फर्स्ट पारसी जिन्होंने अध्यक्षता की थी पहले, तो दादा भाई नारोजी। कौन दोस्तों? दादा भाई नारोजी, जिन्होंने 1886 में कौन सा अधिवेशन किया था? कोलकाता अधिवेशन। ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर बात करेंगे फर्स्ट मुस्लिम, फर्स्ट मुस्लिम जिन्होंने अध्यक्षता की थी तो वो थे बदरुद्दीन तैयब जी। कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी थे, जिन्होंने 1887 में मद्रास, कौन सा? मद्रास अधिवेशन किया था, मद्रास सेशन किया था। अगर पहले अंग्रेज फर्स्ट ब्रिटिशर्स अगर कहेंगे तो जॉर्ज यूले। कौन थे? जॉर्ज यूले, जिन्होंने 1888, 1888 में इलाहाबाद सेशन किया था। किस, कौन सा? इलाहाबाद सेशन किया था। अगर आपसे पूछा जाएगा पहली महिला, फर्स्ट फीमेल कौन है जिन्होंने आईएनसी की अध्यक्षता की थी, तो फर्स्ट फीमेल जो थी वो थी एनी बेसेंट। कौन थी? एनी बेसेंट, ये याद रखिएगा। कौन सा अधिवेशन किया था इन्होंने? 1917 का किया था, कोलकाता सेशन। कौन सा? कोलकाता सेशन। अगर ये पूछा जाएगा कि पहली भारतीय महिला, फर्स्ट इंडियन फीमेल जो है वो कौन है, तो फर्स्ट इंडियन फीमेल जो थी वो थी सरोजनी नायडू। कौन थी? सरोजनी नायडू थी, ये आपको याद रखना है। कौन से वर्ष में इन्होंने किया था? 1925 में किया था, कानपुर अधिवेशन। कौन सा? कानपुर सेशन, ठीक है। आप लोगों से दोस्तों पूछा जाता है कि इससे एक साल पहले ही जस्ट 1924 में किसने अधिवेशन किया था? महात्मा गांधी जी ने किस किया था। किसने? मोहनदास करमचंद गांधी जी ने किया था। कौन सा? बेलगांव सेशन। कौन सा? बेलगांव अधिवेशन किया था, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है जो आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। चले आगे की तरफ।
वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, Directorate General of GST Intelligence has signed an MOU for setting up the digital forensic laboratories which of the following university. GST intelligence महानिदेशक डीजीजीआई ने निम्नलिखित में से किस विश्वविद्यालय के साथ डिजिटल फॉरेंसिक प्रयोगशालाओं की स्थापना के लिए एक समझौते पर ज्ञापन हस्ताक्षर किए हैं? Delhi university, national forensic science university, Indian institute of science और यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई। क्या होगा यहाँ पे? यहाँ पे कह रहे हैं सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर टू टू टू, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, नेशनल फॉरेंसिक साइंस यूनिवर्सिटी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। थोड़ा डिटेल में जाते हैं। जीएसटी इंटेलिजेंस महानिदेशक डीजीजीआई जिसको हम कहते हैं, और यहाँ पर अगर हम बात करते हैं national forensic science university NFSU ने सात फरवरी 2023 को डिजिटल फॉरेंसिक प्रयोगशालाओं की स्थापना के लिए एक समझौते पर ज्ञापन हस्ताक्षर किए हैं। यह समझौता ज्ञापन डीजीजीआई को जांच और डिजिटल फॉरेंसिक के क्षेत्र में मदद करेगा और प्रभावी अभियोग शुरू करने के दोषियों की सजा दिलाने में एजेंसी की सहायता करेगा। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे बात आई है जीएसटी की। किसकी बात आई? जीएसटी की। आपके एग्जाम में जीएसटी से बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं। तो जीएसटी का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? अगर हम बात करते हैं यहाँ पे तो डायरेक्ट जनरल ऑफ जीएसटी है। ठीक है, जीएसटी का फुल फॉर्म क्या है? गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स है क्या? जल्दी से बताइए, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स। ठीक है, जीएसटी की अगर हम बात करते हैं इस पे बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं। इसको दोस्तों लाया कब गया था? एक जुलाई 2017 को लाया गया था। लेकिन दोस्तों एक जुलाई को हर साल क्या मनाया जाता है? जीएसटी डे मनाया जाता है। ठीक है, क्या मनाया जाता है? जीएसटी डे मनाया जाता है। फादर ऑफ जीएसटी आपके एग्जाम में पूछे गए थे। फादर ऑफ जीएसटी कौन है दोस्तों? अटल बिहारी वाजपेयी जी हैं। ठीक है, कौन है? अटल बिहारी वाजपेयी जी हैं। ठीक है, आपसे ये सवाल पूछा गया था ये कौन से अनुच्छेद में है, तो 279 ए में है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, कितने मेंबर होते हैं इसमें? 33 मेंबर होते हैं। कितने? 33 मेंबर। ठीक है, अगर मैं बात करता हूं कि कौन सी कमेटी से संबंधित है तो विजय केलकर कमेटी। कौन सी है? विजय केलकर कमेटी है। कौन से संशोधन से इसको लाया गया था? 101 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से लाया गया था। ठीक है, चलें आगे। ठीक है, आगे बढ़ते दोस्तों, यहाँ पे हम लोग तीन सौ पंचानवे लोग हैं, फटाफट से शेयर और लाइक करते हुए साढ़े चार सौ के ऊपर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, PM Modi inaugurate 200 birth anniversary event of which famous personality. PM Modi ने किस प्रसिद्ध व्यक्ति की दो, यहाँ पे 200वीं जयंती समारोह का उद्घाटन किया है? दयानंद सरस्वती, स्वामी विवेकानंद, रामकृष्ण परमहंस और राजा राम मोहन रॉय। जल्दी से बताइए। यहाँ पे दयानंद सरस्वती, दयानंद सरस्वती कह रहे हैं सभी लोग ऑप्शन नंबर वन के साथ, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जितने लोग दयानंद सरस्वती कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दयानंद सरस्वती जी ने दोस्तों किसकी स्थापना की थी? ब्रह्मो समाज की की थी। किसकी की थी? ब्रह्मो समाज की स्थापना की थी या फिर आर्य समाज की? जल्दी से बताइए, ब्रह्मो समाज की की थी या फिर आर्य समाज की स्थापना की थी इन्होंने?
जल्दी से बताइए किसकी स्थापना की थी, आर्य समाज की की थी या ब्रह्मो समाज की? आर्य समाज, आर्य समाज, तो दोस्तों बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, आर्य समाज की स्थापना की थी। अब ब्रह्मो समाज की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन रॉय ने की थी। कब किया था? 1828 में किया था, ठीक है। दयानंद सरस्वती जी ने आर्य समाज की कब की थी? 1875 में, पचहत्तर में, ठीक है। स्वामी विवेकानंद जी ने किसने की थी? इन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्टार्ट किया था। क्या किया था? रामकृष्ण मिशन स्टार्ट किया था। कब किया था? 1897 में, याद रखिएगा, पूछा जाता है, ठीक है। थोड़ा डिटेल में चलते हैं दोस्तों हम लोग यहाँ पर। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 12 फरवरी 2023 को महर्षि दयानंद सरस्वती की 200वीं जयंती के उपलक्ष्य में यहाँ पर साल भर चलने वाले समारोह का उद्घाटन किया है। महर्षि दयानंद सरस्वती, जिनका जन्म 12 फरवरी 1824 को हुआ था, एक समाज सुधारक थे जिन्होंने प्रचलित सामाजिक असमानताओं को मुकाबला करने के लिए 1875 में आर्य समाज की स्थापना की थी, ठीक है। और सत्यार्थ प्रकाश की रचना की थी। यहाँ पे दयानंद सरस्वती अठारह सौ पचहत्तर में इन्होंने किया था, ठीक है, याद रखिएगा। आपसे पूछा जाता है बताइए सत्यार्थ प्रकाश जो है ये किसकी रचना है, तो दयानंद सरस्वती जी की है, ठीक है। चलिए यहाँ पे पूछा जा रहा है in which year Dayanand Saraswati founded Brahmo Samaj. ये तो अभी हमने दोस्तों देखा था यहाँ पे, सॉरी आर्य समाज होगा, ब्रह्मो समाज नहीं होगा, आर्य समाज। तो ये दोस्तों अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले ही देखा कि ये कहा किस कब किया गया, 1875 में किया गया। कब किया गया? 1875 में किया गया, है ना, ये याद रखिएगा। आपसे दोस्तों पूछा जाएगा ब्रह्मो समाज, तो ईयर याद रख लीजिएगा ब्रह्मो समाज का। ब्रह्मो समाज जो है ये किसके द्वारा किया गया था? ये किया गया था राजा राम मोहन रॉय 1828 में, ठीक है। फिर आपसे पूछा जाएगा प्रार्थना समाज, प्रार्थना समाज तो इसकी किसने की थी? आत्माराम पांडुरंगा, आत्माराम पांडुरंगा कब किया था? 1867 में, ठीक है। फिर सत्यशोधक समाज, क्या सत्य शोधक समाज की स्थापना कब हुई थी? तो किसने किया था सत्यशोधक? ज्योतिबा फुले ने। किसने? ज्योतिबा फुले ने। किस वर्ष में किया था? 1873 में इन्होंने किया था, ठीक है। 1875 में आर्य समाज की स्थापना हुई थी, ठीक है। रामकृष्ण मिशन की यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रामकृष्ण मिशन, ठीक है। रामकृष्ण मिशन की स्थापना जो है ये किसने की थी? स्वामी विवेकानंद जी ने की थी, स्वामी विवेकानंद जी ने। और किस वर्ष में किया था? 1897 में किया था। आप लोग को बताना है साधारण ब्रह्मो समाज, साधारण ब्रह्मो समाज की स्थापना कब की गई थी, ठीक है। यह आपको बताना है, ईयर बताना है, ईयर वर्ष, किस वर्ष में की गई थी साधारण ब्रह्मो समाज की स्थापना। होमवर्क नंबर 5, राइट। चलिए आगे बढ़े। वेरी गुड सृष्टि, विमल, ठीक है, सीता, सुमित, बहुत बढ़िया, अमर। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपके लिए ये रहा दोस्तों। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं, थोड़ा सा डिटेल में दिया गया है आप लोगों को, ठीक है, आर्य समाज के बारे में, इसमें ज़्यादा अभी डिटेल में नहीं जाना है अपन को, आगे बढ़ते हैं। Nikos Christodoulides has been elected as the next president of which of the country on 12 February 2023। Nikos जो है वो 12 फरवरी 2023 को किस देश के अगले राष्ट्रपति के रूप में चुने गए हैं? ग्रीस, अल्बेनिया, बुल्गारिया और साइप्रस। कहाँ के चुने गए हैं?
Cyprus, very good Vimal, Pradeep, Rajni, Lobsang, बहुत बढ़िया सुष्मिता, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा साइप्रस। थोड़ा सा डिटेल में जाएंगे दोस्तों, यहाँ पर अगर हम बात करते हैं निकोलस ने राष्ट्रपति पद के स्पर्धा में साथी राजनयिक एंड्रियास मा, किसका, एंड्रियास मावरोयानी को हराया है, ठीक है। अगर हम निकोलस की बात करें, ये डेमोक्रेटिक पार्टी के मूवमेंट फॉर सोशल डेमोक्रेसी और डेमोक्रेटिक अलायंस अलाइनमेंट का एक समर्थन प्राप्त है इनको, ठीक है। इससे पहले उन्हें 2014 के में सरकारी प्रवक्ता और 2018 में विदेश मंत्री नियुक्त किया गया था, ठीक है, ये याद रखेंगे। यहाँ पे आप लोग साइप्रस देख पा रहे होगे, साइप्रस, ठीक है। ऊपर आपको देखने को मिल रहा है मेडिटेरेनियन सी, ठीक है, नीचे मेडिटेरेनियन सी, दोस्तों दोनों तरफ से मेडिटेरेनियन सी से घिरा हुआ है, ठीक है। इसकी कैपिटल क्या है? निकोसिया, क्या है? निकोसिया यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ेंगे दोस्तों। यहाँ पर आपको <coughs> डिटेल में दिया है, टर्की ने इन्वेड किया था साइप्रस को 1974 में and created Turkish Republic Northern Cyprus in 1983, ठीक है। टर्की ने इसमें कहाँ पे इन्वेड किया था, ठीक है, 1974 में, ये आपको याद रखना है। और अगर मैं बात करता हूं यहाँ पर except Turkey no country recognise the Turkish Cyprus, Turkish Cyprus को किसी ने भी रिकॉग्नाइज की नहीं किया, सिर्फ टर्की ने किया था, ठीक है। इसकी कैपिटल क्या है? निकोशिया है। यहाँ पे करेंसी क्या है? यूरो है। प्रेसिडेंट कौन है? निकोस यहाँ पर, ठीक है, याद रखेंगे। आगे बढ़े, चलिए अगला दोस्तों आपके लिए रहा, Who won the first ever Formula E race held in Hyderabad on 11 February 2023? 11 फरवरी 2023 को हैदराबाद में आयोजित पहली फार्मूला ई रेस किसने जीती है? क्या वो निक कैसिडी ने, या फिर एंटोनियो फेलिक्स दा कोस्टा ने, पेड्रो लेमी ने, या फिर जान एरिक वर्गे ने? किसने जीती है? यहाँ पर निक ने जीता है, कह रहे हैं यहाँ पे कुछ लोग ऑप्शन नंबर फोर फोर कह रहे हैं, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा फोर, जेन एरिक वेर्गने ने जीती है। याद रखिएगा हैदराबाद में पहली फॉर्मूला दोस्तों ई रेस हुई है और वो किसने जीत ली है? जीन एरिक वर्गने ने, ठीक है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पे निक कैसिडी या फिर एनविजन रेसिंग और Antonio Felix da Costa TAG Heuer Porsche team क्रमशः दूसरे और तीसरे स्थान पर रहे हैं। यह भारत में आयोजित पहली फार्मूला ई रेस थी। यह हुसैन सागर झील के किनारे, कौन से झील के किनारे? हुसैन सागर झील के किनारे और हैदराबाद में बने भारत के पहले स्ट्रीट सर्किट में आयोजित की गई थी, ठीक है, याद रखेंगे। अगर मैं बात करूं Hyderabad is the capital of which state, जल्दी से बताइए दोस्तों किस आ, दोस्तों राज्य का जो है हैदराबाद कैपिटल है, जल्दी से बताएंगे। यहाँ पे तेलंगाना, तेलंगाना तो बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तेलंगाना यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? तेलंगाना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे हैदराबाद जो है कौन सी नदी के किनारे है, तो मूसी नदी के किनारे है, ठीक है, मूसी नदी के किनारे है। हैदराबाद में ही आपको क्या मिलेगा दोस्तों? यहाँ पे मिलेगा चार मीनार। क्या मिलेगा? चार मीनार मिलेगा ना दोस्तों, ठीक है, हैदराबाद किसके द्वारा बसाया गया था ये आप बताइए फटाफट से कमेंट करके। ठीक है, तेलंगाना राज्य जो है अगर हम बात करें कब बना ये, 2014 में। किससे अलग होकर बना? आंध्र प्रदेश से। किससे? आंध्र प्रदेश से। आंध्र प्रदेश की दोस्तों अभी कैपिटल क्या बना दी गई है? विशाखापट्टनम बना दी गई है। क्या? विशाखापट्टनम, अमरावती मत बोलिएगा, विशाखापट्टनम जो है बना दी गई है आंध्र प्रदेश की कैपिटल। ठीक है, वेरी गुड। यहाँ पे रंजिता, सृष्टि, अश्विनी, सीता, गोट, सुमित, हिरमानी, मोनू, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। Researchers from which country have discovered a black galaxy और invisible galaxy using Atacama large millimetre array, जिसको आप लोग शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं अल्मा। ठीक है, यहाँ पे जल्दी बताइए किस देश ने शोधकर्ताओं ने अटकामा लार्ज मिलीमीटर एरे का उपयोग करके एक ब्लैक गैलेक्सी और अदृश्य गैलेक्सी की खोज की है? कनाडा, इटली, ब्राजील और चिले। किसने किया है? इटली, इटली, इटली। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा इटली। इटली की कैपिटल क्या है? रोम है। ठीक है, रोम, याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर गैलेक्सी को अदृश्य कहा गया है क्योंकि उत्सर्जित प्रकाश को पृथ्वी से देखा जा सकता है। खोजी गई गैलेक्सी सघन है, यह युवा और इसमें इंटरस्टेलर धूल है। गैलेक्सी मिल्की वे से 1000 गुना अधिक की दर से नए तारे बना रही है। ठीक है, अल्मा का पूर्ण नाम यहाँ पे Atacama, Atacama large millimetre array है। ठीक है, याद रखेंगे अटकामा का फुल फॉर्म। चले आगे, चले आगे बढ़ते हैं। Scientist from which country have developed the sniffing robot which is equipped with a biological sensor and user the antenna of locust to diagnose the disease and improve security checks. किस देश के वैज्ञानिकों ने एक स्निफिंग रोबोट की जो है विकसित किया है जो एक जैविक सेंसर से लैस है और बीमारी का निदान करने और सुरक्षा जांच में सुधार के लिए लोकस्ट के एंटीना का उपयोग करता है? यूएसए, जापान, इजराइल और रशिया। कौन होगा? इजराइल, इजराइल, इजराइल। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Israel is the correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों रोबोट बीमारी का पता लगाने के लिए सुरक्षा जांच और एवं सुधार के लिए लोकस्ट के एंटीना का उपयोग करता है। यह बायो हाइब्रिड एक इसलिए है क्योंकि इसकी सूंघने की शक्ति इलेक्ट्रॉनिक स्निफर की तुलना में अधिक है, इसलिए इसको स्निफ रोबोट कहा गया है। जैसे डॉग होते हैं, स्निफिंग डॉग होते हैं, मतलब वो बहुत जल्दी सूंघ लेते हैं, राइट। तो इसके भी स्निफिंग वाली पावर है, ठीक है, इसमें याद रखेंगे। या अपने आसपास के सबसे छोटे कण या फिर जीव की भी पता लगा सकता है। वैज्ञानिक ने कीट ने के एंटीना को दो इलेक्ट्रोड के बीच रखा है जो गंध की पहचान करने के लिए चार पहियों वाले रोबोट पर यहाँ पे संकेत भेज सकता है। ठीक है, मशीन लर्निंग से रोबोट विभिन्न प्रकार की गंधों की पहचान कर सकता है। अगर हम बात करते हैं अब अगले क्वेश्चन पे, India will jointly organise the twelfth world Hindi conference in which country. ठीक है, भारत संयुक्त रूप से आ, किस देश में बारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन करेगा? फिजी, मॉरिशस, युगांडा और नेपाल। कहां पे करेगा जल्दी से बताइए। फिजी, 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 यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Fiji is the correct answer, ठीक है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, यह फिजी सरकार में सहयोग और भारत के विदेश मंत्रालय के के द्वारा आयोजित किया जाएगा। यह 15 से 17 जो है 2023 तक फिजी में जिले फिजी जिले में इंटेलिजेंस थीम क्या है इसकी दोस्तों? हिंदी यहाँ पे traditional knowledge to artificial intelligence, याद रखिएगा Hindi traditional knowledge to artificial intelligence जो है इसकी थीम है, ये आपको याद रखना है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे लिए, ठीक है। ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 2022 में मॉरिशस में आयोजित किया गया था। इस बार बारहवां है, 2023 में किया जा रहा है, जो कि कहाँ पे? फिजी में, ठीक है, याद रखेंगे। अच्छा, हिंदी दिवस is celebrated on which day everywhere? जल्दी से बताइए हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, जल्दी से बताइए। यहाँ पे चौदह सितंबर, कुछ लोग बारह जनवरी कह रहे हैं, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? चौदह सितंबर होना चाहिए ना दोस्तों, फोर्टीन सितंबर होता है क्या? जल्दी से बताइए, ठीक है। अच्छा देखिए, दो सितंबर को, दो सितंबर को कोकोनट डे क्या होता है? कोकोनट डे होता है, ठीक है। पाँच सितंबर को क्या होता है? टीचर्स डे होता है, टीचर्स डे, ठीक है। फिर उसके बाद चौदह सितंबर को आपने बताया हिंदी दिवस, ठीक है। पंद्रह को क्या बताया? पंद्रह सितंबर को इंजीनियर डे, इंजीनियर डे। सोलह सितंबर को ओजोन डे, ओजोन डे, ठीक है। फिर पच्चीस सितंबर को river day, world river day, क्या दोस्तों रिवर डे। और सत्ताईस सितंबर को टूरिज्म डे, क्या टूरिज्म डे, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, पूछा जाता है, ये सितंबर मंथ के कुछ इंपॉर्टेंट दिन है, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, लेकिन उससे पहले फटाफट से क्या करेंगे, एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे, ठीक है। अगला दोस्तों यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया है, पापुआ न्यू गिनिया है, यहाँ पे आपको न्यूजीलैंड मिल रहा है और यहाँ पर आपको फिजी मिल रहा है जिसकी कैपिटल क्या है? सुवा है, क्या दोस्तों? सुवा, ठीक है। तो आप देख पाओगे यहाँ पे सोलोमन आइलैंड है, यहाँ पे सोलोमन आइलैंड, ठीक है, सोलोमन आइलैंड, यहाँ पे यहाँ पे वनुआतु है, न्यू कैलेडोनिया है, तुवालू है और वालिस एंड फुतुना है, तो यहाँ पे तोंगा है। ये सारे छोटे छोटे आइलैंड है, ये याद रखिएगा, ठीक है, पैसिफिक ओशन में। अगले बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको दिया गया है थोड़ा सा डिटेल में कि जो ये साउथ पैसिफिक ओशन में अवेलेबल है। इट कंसिस्ट ऑफ 300 आइलैंड, जो दोस्तों फिजी है इसमें 300 आइलैंड आपको लगभग यहाँ पर देखने को मिलेंगे। फिजी इज कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्ची, ठीक है, ये दोस्तों यहाँ पे राजतंत्र है, ठीक है। कैपिटल इसकी सुवा है, करेंसी फिजियन डॉलर है और ऑफिशियल लैंग्वेज जो है फिजियन, फिजी, हिंदी और इंग्लिश है, ठीक है, याद रखेंगे। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले उस पे सवाल पे। Prime Minister Narendra Modi inaugurated which edition of Aero India on thirteen February 2023। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 13 फरवरी 2023 को एरो इंडिया के किस संस्करण का उद्घाटन किया है? बारहवां, तेरहवां, चौदहवां और पंद्रहवां।
चौदह चौदह चौदह। तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा चौदह, ठीक है। अगर हम बात करते हैं थोड़ा सा डिटेल में जाते हैं, यह बेंगलुरु में वायुसेना स्टेशन यलहंका यलहंका में आयोजित किया जा रहा है, ठीक है। एरो इंडिया 2023 की theme the runway to billion billion opportunities है। क्या है दोस्तों? The runway to a billion opportunities. प्रधानमंत्री के make in India make for the world की दृष्टिकोण से अनुरूप यह आयोजन स्वदेशी तकनीकों से प्रदर्शित प्रदर्शित करने और विदेशी कंपनियों के साथ साझेदारी करने पर केंद्रित है, ठीक है। अगर हम बात करें एरो इंडिया 2023 में 80 से अधिक देशों की भागीदारी देखी जाएगी। चलिए आगे बढ़ करते हैं यहाँ पे स्टैटिक पॉइंट की। तो दोस्तों ये बाइनियल एयर शो है, ठीक है, biennial air show and aviation exhibition दो सालों में एक बार होता है, ठीक है। बेंगलुरु इंडिया में हो रहा है, ठीक है, यहाँ पर यलहंका एयरफोर्स स्टेशन पे। It is organised by the defence exhibition organisation ministry of defence. Minister अभी कौन है डिफेंस के? राजनाथ सिंह जी है। कौन? राजनाथ सिंह जी है, ठीक है। The Aero India is the largest air show in Asia. Asia में सबसे बड़ा ये एयर शो है, ठीक है। इसको एस्टेब्लिश किया गया था 1996 में, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। चले आगे, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, ठीक है दोस्तों। The iconic Jaffna cultural centre which was built with the grant assistance of the government of India was dedicated to the people of 11 February 2023। JCC is situated in which country? Bharat सरकार की अनुदान सहायता के निर्मित प्रतिष्ठित जाफना सांस्कृतिक केंद्र के 11 फरवरी 2023 को लोगों को समर्पित किया जाएगा। जेसीसी किस देश में स्थित है? श्रीलंका, भूटान, इजराइल और बांग्लादेश। कहां पर है? श्रीलंका, श्रीलंका। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा श्रीलंका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा डिटेल में। जेसीसी की दोस्तों आधारशिला जो है मई 2015 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा रखी गई थी। जेसीसी के निर्माण के बाद 2022 में विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर के कोलंबो यात्रा के दौरान यह प्रतिष्ठित सुविधा का आभासी रूप से उद्घाटन किया गया था। आयोजन के दौरान भारत के जाफना विश्वविद्यालय में आर्थिक रूप से कमजोर परिवारों को सौ छात्रों के लिए एक विशेष वित्तीय सहायता योजना की घोषणा की गई थी, ठीक है, याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, which is the largest river in Sri Lanka? Sri Lanka में सबसे बड़ी नदी कौन सी है? वो उसका नाम एम से है। हिंट के तौर पे मैं आपको दे देता हूं, जल्दी से बताइए। श्रीलंका की कैपिटल क्या है? जल्दी से बताइए। जयवर्धने कोटे है। क्या है? जयवर्धने कोटे है। ये आपके एसएससी जीडी जीडी में पूछा गया था, इसलिए ये यहाँ पे लिख लेते हैं जयवर्धने कोटे, ठीक है। फटाफट से बताइए। चलिए, रिवर कौन सी दोस्तों? कोलंबो पुरानी कैपिटल थी भाई, अब तो आपकी जयवर्धने कोटे, राइट। हाँ, महावेली, वेरी गुड कंचन, बहुत बढ़िया। महावेली जो है इसकी सबसे बड़ी नदी है, ठीक है, महावेली याद रख लीजिए दोस्तों, ये पूछा जा सकता है और ऑलरेडी पूछा गया है एग्जाम में, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़े।
चलिए आगे बढ़े अगले उस पर। अगला आपके लिए रहा, Curiosity rover of which organization found new evidence of the ancient lake in the form of rocks etched with the ripples of waves in the foothill of Martian mountain? एक किस संगठन ने क्यूरियोसिटी रोवर में ने मंगल पर्वत की तलहटी में लहरों से उकेरी गई चट्टानों में एक प्राचीन झील के नए साक्ष्यों की खोज की है? एसा, नासा, रॉसकॉस्मोस और जैक्सा। नासा नासा नासा, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा नासा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, लेकिन जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया फटाफट से शेयर और लाइक करते हुए चलते हैं जल्दी जल्दी से, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों अगर हम बात करते हैं रोवर को प्राचीन जल के कुछ स्पष्ट प्रमाण मिले हैं, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करें सल्फेट बियरिंग यूनिट नामक एक क्षेत्र प्रमाण पाया गया है और क्यूरियोसिटी रोवर 2012 से मंगल ग्रह की सतह की खोज कर रहा है, ठीक है। सल्फेट बियरिंग यूनिट एक ऐसा क्षेत्र है जिसे पहले मार्स आ, मार्स रिकॉइंस ऑर्बिटर और माउंट शार्प नामक 5500 मीटर के पहाड़ के नीचे नमकीन खनिज जमा के रूप में पहचाना गया था। नासा के अनुसार क्यूरियोसिटी ने कुछ चट्टानों से नमूने निकालने का प्रयास किया है, लेकिन वे रोवर की ड्रिल के लिए बहुत कठिन साबित हुए हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा आपको डिटेल में दिया है, ठीक है, क्यूरियोसिटी रोवर के बारे में, इसमें थोड़ा सा ज्यादा डिटेल में अभी नहीं जाएंगे, ठीक है। अगला question, where did the first digital economy working group meeting under the India G twenty presidency start on 13 February 2023? 13 February 2023 को भारत जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के तहत पहली डिजिटल इकोनॉमी वर्किंग ग्रुप जो है बैठक कहाँ हुई? कोलकाता, हैदराबाद, लखनऊ और पटना। फटाफट बताइए। लखनऊ, लखनऊ, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा लखनऊ, ठीक है, Lucknow is the correct answer, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो जी दोस्तों जी सेवन कंट्री मैंने आपको बताया था, Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और यूनाइटेड स्टेट। इसके लिए हमने ट्रिक क्या पढ़ी थी, जूस ई गर्लफ्रेंड, हाँ जी एफ, जूसी जी एफ, है ना, ये पढ़ा था। इसमें रशिया जोड़ देंगे, ठीक है, तो जी एट बन जाएगा। क्या बन जाएगा? जी एट बन जाएगा। और फिर इसके बाद 12 कंट्री और जोड़ देंगे, Argentina, Australia, Brazil, China, European Union, India और Indonesia, Mexico, Saudi Arabia, South Africa, Korea, Turkey, तो आपका जी ट्वेंटी बन जाएगा, ठीक है, याद रखेंगे। अगर हम बात करते हैं the first meeting of the G twenty agriculture working group began in which city on 13 February 2023। G twenty कृषि कार्य समूह के पहली बैठक 13 फरवरी 2023 को किस शहर में हुई है? कोलकाता, चेन्नई, न्यू दिल्ली और इंदौर। कहां पर हुई है फटाफट से बताइए। यहाँ पे डी डी कह रहे हैं, तो दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा D, Indore is the correct answer, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं जी ट्वेंटी कृषि कार्य समूह की बैठक 15 फरवरी 2023 को जारी रहेगी। बैठक में जी ट्वेंटी सदस्य के देशों के अतिथियों द्वारा अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के लगभग प्रतिनिधि भाग ले रहे होंगे, ठीक है। मध्य प्रदेश में 3 दिवसीय आयोजन के पहले दिन जी ट्वेंटी कृषि कार्य समूह की पहली बैठक में प्रतिनिधियों के लिए इंदौर के ऐतिहासिक राजवाड़ा पैलेस के लिए हेरिटेज वॉक का आयोजन किया जाएगा, ठीक है। चलिए तो ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहाँ पर आज हमने दोस्तों वो सारे सवाल कवर किए हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। आज के जो आपके इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उसको पूरा कवर किया है। तो शुरू में हमने देखा था इंपॉर्टेंट डे दोस्तों, क्योंकि आपको पता है आज हमारे लिए ब्लैक डे है, उससे दोस्तों क्या-क्या सीखने को मिलेगा अभी हम उस पर भी बात करते हैं, ठीक है। तो उस पर हमने बात की थी, फिर हमने दोस्तों बात की थी कि वहाँ पे होमवर्क वाले क्वेश्चंस के आंसर की, फिर हमने बात की रिवीजन, रिवीजन की हमने प्रीवियस डे के, और उसके बाद हेडलाइंस पे नज़र दिया है, टॉप 5 न्यूज़ देखे थे, और फिर उसके बाद Quizzes किए हैं, ठीक है। अब यहाँ पर सीखने वाली बात क्या है दोस्तों, ब्लैक डे फॉर इंडिया आपको पता है कि 14 फरवरी 2019 को पुलवामा अटैक हो गया था। हमारे लिए सबसे बड़ा मतलब दुखद वाली बात है, क्योंकि मुझे लगता है कि दोस्तों कुछ ऐसे इतिहास में भी हुए थे, जैसे मैं बात करता हूँ 1919 में जलियांवाला बाग मैसेकर, ये भी हमारे लिए बहुत ही गंदा वाला रहा है। क्यों गंदा रहा है? देखिए, जहाँ पर लोग शहीद होते हैं वो तो वैसे भी हमारे लिए अच्छी बात तो है नहीं, क्योंकि अपने लोग और लड़ते हुए चले जाएं, क्योंकि उनकी वजह से हम सेफ हैं, ठीक है। और जलियांवाला बाग मैसेकर में ऐसा हो गया कि जहाँ पे बेकसूर लोग थे वो भी मारे गए, ठीक है। उसी तरीके से अगर हम बात करें कि जो हमारा पुलवामा अटैक हुआ था उसमें ना जाने कितने बेकसूर, मतलब अब क्या ही बोल सकते हैं उसको, मतलब ऐसा दिन था कि उसको आप बयां नहीं कर पाओगे, मतलब बता नहीं पाओगे उसके बारे में, ठीक है। तो उससे भी हमें कुछ सीखना चाहिए। तो a suicide bomber had rammed an explosive laden vehicle to into the bus on 14 February 2019 in which 40 personnel were killed. चौदह चालीस लोग यहाँ पर मारे गए थे, ठीक है, मतलब शहीद हो गए थे, ठीक है, ये याद रखिएगा। और यहाँ पे the convoy has 78 buses in which around 2500 personnel were travelling from Jammu to Srinagar. The Indian Air Force on February 26 carried और multiple serial strikes at Jaish terror camps of Pakistan Balakot, killing a large of terrorist, destroying their infrastructure. देखिए, कहा जाता है कि जैसी करनी वैसी भरनी होती है। जब आप किसी के साथ बुरा करते हो तो आपके साथ डेफिनेटली बुरा होगा, ठीक है। तो जब पाकिस्तान ने अटैक किया था, पुलवामा अटैक ऐसा कहा गया, ठीक है, और फिर उसके बाद बहुत सारे स्ट्राइक भी किए गए इंडिया के द्वारा। और उस सही बात है दोस्तों, लोहे को लोहा ही काटता है, ठीक है। मैं ये नहीं कहूँगा कि ये आ, मैं किसी को चीज़ को बढ़ावा दे रहा हूँ, बट ये कहूँगा कि जब कोई सही नहीं सुनता है तो सुनाना पड़ता है, क्योंकि जब नहीं सुनाएंगे तो कहते हैं ना कि अगर किसी को आप उंगली पकड़ाओ और वो सर पे बैठ जाए, तो सर पे बैठने नहीं देना है किसी को, है ना। उंगली पकड़ाइए, ठीक है, बैट के साथ सारी बातें होती है, और सीधे साधे से अगर डिस्कशन से कोई चीज़ निकल आ सकती है तो उसको डिस्कशन करना चाहिए। बट अगर सामने वाला अगर थोड़ा सा वो हो जाए, मतलब थोड़ा एग्रेसिव हो जाए, तो थोड़ा एग्रेसिव होना पड़ता है सामने वाले को समझाने के लिए, ठीक है। बाकी हमारी नीयत तो ऐसी नहीं है, इंडिया बहुत ही शांत है और बहुत शांत स्वभाव का है, ठीक है। और आ, यहाँ पे सर वीडियो शो नहीं हो रहे, तो I guess YouTube का ग्लिच है, वो मैंने सुबह देखा था कि आ, बहुत सारे वीडियोस जो है पुराने वो शो नहीं हो रहे हैं, तो एक शायद यूट्यूब का ग्लिच है, जैसे ही वो सही होगा वो आपको दिखने लगेगा। मैंने आपको देखा है, ठीक है, वो मॉर्निंग में ही देखा था मैंने, ठीक है। कोई उसकी टेंशन मत लीजिए, हो जाएगा सही, आपके लिए सारी वीडियोज़ वो अवेलेबल हो जाएंगी, कोई भी चीज़ें टेक्स्ट बुक उसको प्राइवेट नहीं करेगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, ये हमारे लिए एक मतलब थोड़ा सा दुखद वाला दिन था। तो कई लोग कह रहे होते हैं कि ये चलिए वैलेंटाइन वैलेंटाइन, लेकिन वैलेंटाइन दोस्तों आ, कोई ख़ास नहीं है, ठीक है। इसको लोग सेलिब्रेट ज़रूर कर रहे होते हैं, ना जाने क्यों अब इसको तवज्जो ज़्यादा देने लगे वैलेंटाइन को। लेकिन वैलेंटाइन तो कोई मुझे मुझ, मेरे, मुझे लगता है कि वैलेंटाइन अगर आप किसी को पसंद करते हो, किसी को चाहते हो, तो वो साल भर चलता है, कोई एक दिन उसका नहीं होता है। जिस तरीके से मदर डे, अगर आप अपने मम्मा को मानते हो तो वो पूरे साल चलता है। Mother day is just a day कि आप जहाँ पर आप अपने मम्मा को बता पाते हो, but Valentine is not a day कि आप अपने क्योंकि देखिए जब आप किसी को पसंद कर रहे होते हो, बात कर रहे होते हो, तो वो साल भर रहेगा, राइट। तो उसको बताना ही क्या है, तो वैलेंटाइन मनाना ही क्या है, ठीक है। लेकिन अपने एक जो शहीद हुए उनको तो याद कर सकते हैं जिन्होंने हमारी लाइफ को सेव रखा है। तो मुझे लगता है इस डे को ज़रूर आप याद रखिए, क्योंकि हम तो भूल जाएंगे कुछ समय के बाद, लेकिन वो लोग कैसे भूलेंगे जिन्होंने अपने पति को खोया है, जिन्होंने अपने बच्चे को खोया है, किसी ने अपने भाई को खोया था पुलवामा अटैक में, ठीक है। तो इसको याद रखते हैं, ठीक है। चलते आगे की तरफ चले, चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, होमवर्क है आपके सामने। होमवर्क यहाँ पर यह है, where is Bharatpur sanctuary located. पहला होमवर्क है, भरतपुर अभ्यारण्य कहाँ स्थित है, या who inaugurated Amrit PACS 2023, Amrit PACS 2023 का उद्घाटन किसने किया है, ठीक है, ये याद रखेंगे। तो ये आपको दो होमवर्क है। इसकी पीडीएफ आपको कहाँ पर मिलेगी, इसकी पीडीएफ आपको मिलेगी टेलीग्राम पे। टेलीग्राम पे कैसे मिलेगी सर? टेलीग्राम पे आपको सर्च करना है at the rate Gaurav sir Testbook, ठीक है, जहां पे डेली पीडीएफ मिल जाते हैं यूट्यूब सेशंस के, ठीक है, डिस्कशंस होते हैं, Quizzes होते हैं, पोल्स होते हैं, और यहाँ पर आप क्यूआर को भी स्कैन करके जुड़ सकते हो। अगर आप क्यूआर से स्कैन करके नहीं जुड़ पा रहे हो तो यहाँ पर आप सर्च कर सकते हो Gaurav Maurya sir Testbook. क्या सर्च कर सकते हैं दोस्तों? Gaurav Maurya sir Testbook search कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, एक बार फटाफट से आपके लिए जो ऑफर चल रहा है, जो कि सिलेक्शन से प्यार सेल, ठीक है, क्योंकि हम तैयारी कर रहे हैं तो हमारा प्यार सिर्फ एक ही होना चाहिए, वो है सिलेक्शन। और सिलेक्शन से प्यार के सेल में 13 से 14 फरवरी दोस्तों आपको जो है ये आपको यहाँ पे सेल चल रही है। अगर आप सी एच एस एल का कोर्स परचेस करते हैं, इसमें 10% का डिस्काउंट तो सभी को मिल रहा है, एक्स्ट्रा 90% का डिस्काउंट मिलेगा आपको, मतलब 1999 कोर्स 269 में मिल जाएगा by using coupon code Gaurav M. जैसे इस कूपन कोड को यूज करेंगे गौरव एम, आपको यहाँ पर मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा और फ्री टेक्स्ट बुक पास भी आप यहाँ पर इसके साथ अवेल कर पाएंगे। कैसे अवेल करना है वो एक बार मैं फटाफट से बता देता हूँ। सिंपली आपको क्या करना है दोस्तों, चले जाना है कहाँ पे, यूट्यूब पे। यूट्यूब पे जाने के बाद टेक्स्ट बुक सुपर कोचिंग चैनल पे चले जाएंगे। कहाँ पे चले जाएंगे? Testbook super coaching channel पे। चलिए टेक्स्ट बुक सुपर कोचिंग चैनल पे जाते हैं और यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर तो आज दोस्तों थोड़ा सा ग्लिच है जिसकी वजह से बाकी वीडियोस दिख नहीं रहे, बट इसी वीडियोस पे ही हम चलते हैं। अवेल कोर्स कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले तो जिन्होंने लाइक नहीं किया दोस्तों फटाफट से लाइक करेंगे, ठीक है, तभी मजा आएगा दोस्तों, मोटिवेट होंगे तभी तो मजा आएगा, है ना। तो जल्दी जल्दी से लाइक करेंगे और जैसे ही यहाँ पर आओगे आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी, ठीक है। यहाँ पर लिखिए लिंक ऑफ कोचिंग है, इसको क्लिक करिएगा। इसको क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर क्या आएगा, आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा जहाँ पर सारी डिटेल्स मिल जाएंगी, ठीक है। जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो बस वहाँ पर आप सुपर कोचिंग पर चले जाइए, आपके सामने सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। टीचिंग, एसएससी, रेलवे, सारा कुछ। एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी पे क्लिक करेंगे। जिस एग्जाम की आप कर रहे हो, जीडी, दिल्ली पुलिस, सीएचएसएल, सीएचएसएल की कर रहे हो फॉर एग्जांपल, सीएचएसएल पे जाइए और यहाँ पे देखिए दो सौ चौरासी का कोर्स है, अप्लाई कूपन कोड कर दीजिए। कूपन कोड क्या है दोस्तों, गौरव एम, क्या है, G A U R A V sorry V M. जैसे आप इसको अप्लाई करोगे आप यहाँ पर देख पाओगे कि दो सौ चौरासी वाला कोर्स दो सौ उनहत्तर में हो गया। होमवर्क तो चेक नहीं कर सकते क्योंकि ग्लिच चल रहा है, तो बाकी वीडियोस तो दिख नहीं रहे हैं, तो पुराना वीडियो जो कल का है वो दिख नहीं रहा है, तो मुझे भी नहीं दिख रहा है। ऐसा नहीं है कि हमने प्राइवेट कर दिया तो आपको नहीं दिख रहा है, ठीक है। मैंने अभी आपको दिखाया, ठीक है, हमें भी नहीं दिख रहा है। चलिए, नहीं तो आप लोग कहोगे कि भाई यहाँ पे टेक्स्ट बुक ने प्राइवेट कर दिया है। टेक्स्ट बुक ने देखिए कोई प्राइवेट नहीं किया है। होम में जाओगे तो यहाँ पर कोई वीडियो नहीं दिख रहा है, ठीक है। वीडियो सेक्शन में भी अगर आप जाओगे ना तो देखिए कोई वीडियो नहीं दिख रहा है। लाइव सेक्शन में जाओगे पुराने वीडियोस दिख रहे हैं। लाइव सेक्शन में जो कल के थे वो बहुत कम दिख रहे होंगे आपको, चार से छः दिन पहले वाले दिख रहे होंगे, ठीक है, वो वाले वीडियोस दिख रहे हैं। प्लेलिस्ट में भी पूरी प्लेलिस्ट नहीं दिख रही है, ठीक है। तो जैसे ये यूट्यूब ग्लिच ओवर हो जाएगा आपके सामने सारी चीज़ें आ जाएंगी। तो चलिए इस सेशन को यहीं पे करेंगे समाप्त, मिलेंगे अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ अगले सेशन में। तब तक रखिएगा अपना ख्याल, अपनों का ख्याल और पढ़ाई करते रहेगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।